साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग UPPCS की जो परीक्षा में जो सेकंड पेपर सीसेट का आता है, उस सीसेट के प्रश्न पत्र में एक सेक्शन आता है अंतर्वैयक्तिक एवं संचार कौशल। सामान्यतः हम इस सेक्शन को पढ़ते नहीं हैं, इसलिए इसके प्रश्न हमें काफ़ी कठिन लगते हैं। तो इसका सबसे अच्छा उपाय ये है कि आप जो पूर्व के या प्रीवियस ईयर के जो प्रश्न पत्र हैं, उन प्रश्न पत्रों में जो इस सेक्शन से प्रश्न पूछे गए हैं उनको एक बार रिवाइज कर लीजिए। तो इस वीडियो में हम लोग जो है 2021 से लेकर 2012 तक के जो सीसेट के प्रश्न पत्रों में अंतर्वैयक्तिक एवं संचार कौशल संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं, उन प्रश्नों को इस, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें हम लोग सबसे पहले 2021 के प्रश्नों को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, आप यहाँ पे इंग्लिश भी देख सकते हैं। पहला प्रश्न है कि प्रतिपुष्टि या जानकारी देना प्रभावी रूप से व्यवहार के प्रबंधन एवं कार्यकुशलता को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है, यह प्रकार है किसका? तो यह अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का प्रकार है। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का तात्पर्य उस संप्रेषण से है जो दो या दो से अधिक व्यक्तियों से संबंधित होता है, जो एक संप्रेषण परक संबंध स्थापित करते हैं। यह प्रतिपुष्टि अर्थात जानकारी देना प्रभावी रूप से व्यवहार के प्रबंधन एवं कार्यकुशलता को बढ़ाने में प्रयुक्त होता है। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा किसी समस्या के समाधान हेतु चिंतन का तरीका नहीं है? तो इसमें फिर से प्रश्न पढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा किसी समस्या के समाधान हेतु चिंतन का तरीका नहीं है? तो इसमें देखिए, कलन विधि, प्रयास एवं त्रुटि, स्वतः शोध, इसकी इंग्लिश भी आप देखते जाइएगा। तो ये सभी जो हैं समस्या के समाधान हेतु चिंतन का तरीका है, परंतु एन ग्रामस, एन ग्रामस जो है ये समस्या के समाधान के हेतु चिंतन का तरीका नहीं है। आगे चलते हैं, आगे चलने से पहले इसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए एन ग्राम्स क्या होता है, एक सेकंड, एन ग्राम्स क्या होता है? एन ग्राम शब्दों का एक खेल है जिसमें किसी शब्द या वाक्यांश के अक्षरों को पुनः व्यवस्थित करके एक नया शब्द या वाक्यांश बनाना होता है और खेल में सभी मूल अक्षरों का केवल एक बार उपयोग करने की अनुमति देता है। शेष सभी समस्या समाधान हेतु चिंतन का तरीका है जो ऊपर के तीन दिए गए हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने, करने की आधारभूत प्रविधि जो है वो कौन सी है? तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें आपका जो ए विकल्प है, संप्रेषण, कम्युनिकेशन जो है, ये व्यवहार परिवर्तन को प्रभावित करने की आधारभूत प्रविधि है। ठीक है, तो संप्रेषण है। आगे चलते हैं। अगला है समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक भ्रमण है। समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक भ्रमण है। तो इसका उत्तर क्या होगा? इसका उत्तर आप सी वाला देखिए, समस्या परिक्षेत्र के माध्यम से। समस्या समाधान प्रक्रिया अनिवार्य रूप से एक भ्रमण है समस्या परिक्षेत्र के माध्यम से। देखिए, समस्या, समस्या जो है स्थान उन संपूर्ण क्षेत्रों, घटकों, सॉरी, उन संपूर्ण श्रेणी घटकों को संदर्भित करता है जो किसी समस्या का समाधान खोजने की प्रक्रिया में मौजूद होते हैं। किसी समस्या को हल करते समय एक प्रभावी समाधान खोजने के लिए समस्या स्थान के माध्यम से भ्रमण करना चाहिए। आगे बात करते हैं, अगला है, अगला प्रश्न है, पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया ये क्या है? ये साइमल्टेनियसली इंटरेक्टिव है, अर्थात सहकालिक अंतःक्रियात्मक है, सहकालिक अंतर्क्रिया अंतःक्रियात्मक है। देखिए, पारस्परिक लेन देन के रूप में संप्रेषण मॉडल के अनुसार लोगों के मध्य अंतःक्रिया सहकालिक कालिक अंतःक्रियात्मक होता है। लोगों के मध्य अंतःक्रिया सहकालिक अंतःक्रियात्मक होता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में विभाजित करो और जीतो <clears throat> रणनीति का एक संस्करण है। तो यहाँ आप चारों विकल्पों को देखें तो इसमें जो सी विकल्प है, साधन साध्य विश्लेषण, साधन साध्य विश्लेषण जो है ये समस्या समाधान में विभाजित करो और जीतो रणनीति का एक संस्करण है। ठीक है, मीन्स एंड एनालिसिस। तो देखिए, साधन साध्य विश्लेषण का प्रयोग व्यक्ति किसी समस्या समाधान में करता है। इस तरह की विधि में व्यक्ति समस्या को कई छोटी-छोटी समस्या में बांट देता है। इनमें से प्रत्येक उप समस्या का समाधान करके समस्या के मौलिक अवस्था और लक्षण अवस्था के बीच अंतर को कम कर दिया जाता है। विभाजित करो और जीतो रणनीति का एक संस्करण इसी के अंतर्गत संस के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है कि यदि कोई व्यक्ति, यदि कोई व्यक्ति किसी समस्या का समाधान अपने पूर्वानुभव के आधार पर करने का प्रयत्न करता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे मानसिक विन्यास, मेंटल सेट कहा जाता है। ठीक है, तो पूर्वानुभव या पिछले अनुभव के आधार पर किसी समस्या का समाधान करना एक मानसिक विन्यास है। आमतौर पर मानसिक विन्यास एक समस्या के सबसे परिचित समाधान के साथ रहने और विकल्पों की हठपूर्ण हठपूर्वक उपेक्षा करने के लिए मस्तिष्क की प्रवृत्ति को संदर्भित करता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पराभाषा या पैरा लैंग्वेज में सम्मिलित नहीं है? पराभाषा या पैरा, परा लैंग्वेज में, पैरा लैंग्वेज में सम्मिलित नहीं है। तो इसमें आप देखिए, इसमें आपका आवाज़ गुणवत्ता, वॉइस क्वालिटी, वाकगत स्पीच रेट, पिच स्व रमान, ये सभी शामिल है, परंतु इसमें मौखिक अंतःक्रिया, वर्बल इंटरेक्शन शामिल नहीं होता है। तो आपके पैरा लैंग्वेज में जो है मौखिक अंतःक्रिया शामिल नहीं होता है।
तो यहाँ पे थोड़ा सा पराभाषा या परा, पैरा लैंग्वेज के बारे में देख लें। तो पराभाषा जिसे बोकलिक्स भी कहा जाता है, मेटा कम्युनिकेशन का एक घटक है जो पिंगल या छंदों, स्वरमान अर्थात पिच, आवाज़ का उतार चढ़ाव, आवाज़ की गुणवत्ता, भाषा की गति या भाषण की गति इत्यादि जैसी तकनीकों का उपयोग करके अर्थ को संशोधित कर सकता है, कुछ अर्थ दे सकता है या भावनाओं को व्यक्त कर सकता है। यह मौखिक बातचीत को अर्थात जो वर्बल इंटरेक्शन है इसको शामिल नहीं करता। अगला प्रश्न है कि वह संप्रेषण जो किसी संगठन में समय बचाता है और समन्वय को सहज बनाता है उसे क्या कहते हैं, वो क्या कहलाता है? वो आपका पार्श्विक, पार्श्विक संप्रेषण, लेटरल कम्युनिकेशन कहलाता है। ठीक है, तो पार्श्विक संप्रेषण वह संप्रेषण जो कि संगठन में समय बचाता है और समन्वय को सहज करता है। देखिए, एक संगठन में समय बचाने और समन्वय की सुविधा के लिए क्षैतिज संचार या पार्श्विक संप्रेषण की अक्सर आवश्यकता होती है और समान संगठनात्मक स्तर पर कर्मचारियों के बीच क्षैतिज या पार्श्व संचार होता है। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि संचार प्रभावी होगा यदि यह, यदि यह, यहाँ पे डी ऑप्शन पढ़िए, यदि तत्काल प्राप्त किया जाए। संचार प्रभावी होगा यदि यह तत्काल प्राप्त किया जाए। एक प्रभावी संचार दो तरफा या द्विमार्गी संचार होता है। इसमें प्रेषक और रिसीवर दोनों शामिल होते हैं। एक संचार की, एक संचार को प्रभावी होने के लिए संदेश का तत्काल प्राप्त किया जाना अति आवश्यक है। दूसरे शब्दों में प्रेषक से प्राप्तकर्ता तक संदेश पहुंचने में देरी नहीं होनी चाहिए। अगला है समस्या पर निद्रा। समस्या पर निद्रा एक प्रकार है। Sleeping on a problem is a form of उद्भवन, इनक्यूबिएशन, इनक्यूबिएशन उद्भवन का एक प्रकार है। समस्या पर निद्रा एक प्रकार है उद्भवन का, ठीक है। तो किसी समस्या पर निद्रा अंतर्दृष्टि को सुविधाजनक बनाने का एक तरीका है। यह उष्मामान उद, या उद्भवन, उद्भवन, उद्भवन का एक रूप है। इसका अर्थ यह है कि कोई व्यक्ति किसी समस्या से दूर समय बिता करके उसका समाधान निकालता है। अगला है संप्रेषण प्रक्रिया में सूचना को जानबूझकर हेरफेर करना क्या कहलाता है? तो यह निस्यंदन, फिल्टरिंग कहलाता है। क्या कहलाता है? निस्यंदन या फिल्टरिंग कहलाता है। निस्यंदन प्रभावी संचार के लिए एक बाधा है जो तब होता है जब कोई प्रेषक जानबूझकर जानकारी में हेरफेर करता है ताकि रिसीवर प्राप्त करता है इसे अधिक अनुकूल रूप से देख सके। आगे बात करते हैं समान समूह के सदस्यों के मध्य, समान समूह के के सदस्यों के मध्य संप्रेषण किस प्रकार का होता है? पार्श्विक संप्रेषण होता है, लेटरल कम्युनिकेशन होता है, पार्श्विक संप्रेषण होता है। देखिए, पार्श्विक संप्रेषण का संप्रेषण एक समुदाय, सहकर्मी समूहों, विभागों या एक संगठन की इकाइयों के भीतर लोगों के बीच सूचनाओं, विचारों या भावनाओं का आदान प्रदान या साझा करना है जो एक ही पदानुक्रमित स्तर पर या उसके बारे में है। आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है आपका, निम्न संगठनों में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन जो है वो सही है? संगठनों में अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण के संदर्भ में तो दो कथन दिए गए हैं। पहला, एक दक्ष संप्रेषण सदैव प्रभावी नहीं होता है। एक दक्ष संप्रेषण जो है वो सदैव प्रभावी नहीं होता है, ये कथन आपका सही है। एक प्रभावी संप्रेषण सदैव दक्ष नहीं होता है। तो यहाँ दोनों चीज़ें हैं कि एक दक्ष संप्रेषण जो होता है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन, वो सदैव इफिशियंट नहीं होता है और एक प्रभावी संप्रेषण सदैव दक्ष नहीं होता है। देखिए, एक दक्ष, तो इसलिए आपका यहाँ पे सी ऑप्शन हो जाएगा। एक दक्ष संचार प्रभावी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है, लेकिन इसकी पहचान इसकी संक्षिप्तता है। यह समय सीमित तथा सुस्पष्ट होना चाहिए। कभी-कभी संदेश प्रभावी तरह से प्राप्त होता है तो कभी भी संदेश का भाव या उद्देश्य स्पष्ट नहीं हो पाता है, जिससे आगे की क्रिया बाधित हो जाती है। इस तरह से एक प्रभावी संप्रेषण सदैव दक्ष नहीं होता है, यानी संक्षिप्त तथा सुस्पष्ट नहीं होता है, लेकिन प्राप्तकर्ता को ध्यान रखता है। यह द्विमार्गी संचार प्रक्रिया है, इसमें बहुत सारे सत्यापन एवं प्रमाण शामिल हैं, अतः दोनों कथन सत्य हैं यहाँ पर। अगला है, समस्या समाधान में, समस्या समाधान में सादृश्यता का उपयोग दर्शाता है। क्या दर्शाता है? तो समस्या समाधान में सादृश्यता अर्थात एनोलॉजी, एनोलॉगी जो है, यह तकनीकों का अनुप्रयोग जिनका उपयोग पिछली समान परिस्थितियों में किया गया था उसको दर्शाता है। समस्या समाधान में सादृश्यता का उपयोग दर्शाता है तकनीकों का अनुप्रयोग जिनका उपयोग पिछली समान परिस्थितियों में किया गया था। तो देखिए, सादृश्यता एक ऐसी प्रक्रिया के अनुरूप किसी विशेष विषय से दूसरे विषय में जानकारी या अर्थ को स्थानांतरित करने की एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। इसका तात्पर्य उन तकनीकों के अनुप्रयोग से है जो पिछली समान स्थितियों में उपयोग की गई थी। आगे बढ़ते हैं। अगला है, अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत स्रोत क्या है? The most frequently cited source of interpersonal conflict. अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत अर्थात मोस्ट फ्रीक्वेंटली सोर्स क्या है? तो इसका सोर्स, एक सेकंड, इसका सोर्स क्या होगा आपका? कमजोर संप्रेषण, ठीक है, कमजोर संप्रेषण, पुअर कम्युनिकेशन। यहाँ व्याख्या देखें तो देखिए, अंतर्वैयक्तिक संघर्ष तब उत्पन्न होता है जब दो लोगों के रिश्ते में असंगत जरूरतें, लक्ष्य या दृष्टिकोण होते हैं। अनुसंधान बताता है कि कमजोर संप्रेषण अंतर्वैयक्तिक संघर्ष का सबसे अधिक उद्धृत स्रोत होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरूप अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण की गत्यात्मकता, गत्यात्मकता पर बल देता है? तो देखिए, which of, which one of the following model emphasize on the dynamism of interpersonal communication? तो देखिए, इसका उत्तर क्या हो जाएगा आपका? सी वाला पढ़िए, समव्यवहार प्रतिरूप।
तो संव्यवहार प्रतिरूप अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण की गत्यात्मकता पर बल देता है। देखिए, संप्रेषक का संव्यवहारात्मक प्रतिरूप सूचना के निरंतर आदान प्रदान को संदर्भित करता है, जहाँ प्रेषक और प्राप्तकर्ता दोनों प्रक्रिया में शामिल होते हैं और संदेशों को संप्रेषित करने के लिए बारी बारी से हिस्सा लेते हैं। यह प्रतिरूप अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण की गतिशीलता पर ज़ोर देता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सचेतन श्रवण में बाधा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सचेतन श्रवण में बाधा नहीं है? तो देखिए, द्विक दृष्टिकोण, ड्यूअल पर्सपेक्टिव जो होता है, ये सचेतन श्रवण में बाधा नहीं होता, जबकि पूर्व निर्णय, प्री जजमेंट, संदेश अतिभार, मैसेज ओवरलोड या संदेश जटिलता, मैसेज कॉम्प्लेक्सिटी, ये जो होते हैं बाधा होते हैं, परंतु द्विक दृष्टिकोण, डुअल पर्सपेक्टिव, ये बाधा नहीं होता है। अगला है, समस्या समाधान में वर्तमान जानकारी को, समस्या समाधान में वर्तमान जानकारी को रूपांतरित किया जाता है किसमें? आंतरिक मानसिक प्रतिनिधित्व में, इंटरनल मेंटल रीओरिएंटेशन में इसको रूपांतरित किया जाता है। तो समस्या समाधान में वर्तमान जानकारी को रूपांतरित किया जाता है आंतरिक मानसिक प्रतिनिधित्व में। आगे चलते हैं, व्यक्ति के कार्य समय का लगभग कितने प्रतिशत भाग अंतर सम, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण, अंतर इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में व्यस्त होता है, ए, मतलब व्यस्त होता है या खर्च होता है? तो कितने परसेंट? आठ से नब्बे प्रतिशत। कार्यस्थल में अंतर्वैयक्तिक कौशल कर्मचारी संतुष्टि, सहमति या प्रेरणा, सहयोग और व्यापार में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वर्तमान प्रदेश में लगभग 80 से नब्बे प्रतिशत नब्बे प्रतिशत व्यक्तियों के कार्य के घंटे अंतर्वैयक्तिक कौशल में लगे हुए हैं। आगे बात करते हैं, विचार सदैव समाहित करता है किसको? तो विचार सदैव जो है मतभेद को समाहित करता है। विवाद तब उत्पन्न होता है जब पार्टियों पक्षकारों के बीच मतभेद होता है। आगे बात करते हैं, सक्षमता, संबद्धता और स्वायत्तता की मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किन कौशलों का एक प्रभावी भंडार आवश्यक है? तो अंतर्वैयक्तिक कौशलों का, इंटर पर्सनल स्किल्स का भंडार जो है वो आवश्यक है। ठीक है, अब आगे चलते हैं, निर्णय क्षमता पर आधारित प्रश्नों को देखिए। दो समानांतर टीमों के बीच एक फुटबॉल मैच देखने के बाद एक व्यक्ति जोर देकर कहता है कि वह पहले से जानता था कि विशेष टीम जो विजेता टीम है जीतने वाली थी। यह किसका उदाहरण है? तो ये जो है पश्च दृष्ट अभिनीत, पश्च दृष्ट अभिनीत हिंडसाइट बायस का उदाहरण है। पश्च दृष्ट अभिनीत एक ऐसी मनोवैज्ञानिक परिघटना है जिसके अंतर्गत पिछली घटनाओं के बारे में परिकल्पना की जाती है। आप अनुमान व्यक्त करते हैं कि हाँ ये जीतेगा। अतः उक्त उदाहरण में व्यक्ति द्वारा पहले से यह जानना कि कौन सी टीम जीतेगी पश्च दृष्ट अभिनीत कहलाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला है निर्णय लेने के संदर्भ में व्यक्तिगत संभाव्यताओं, निर्णय लेने के संदर्भ में व्यक्तिगत संभाव्यताओं को आमतौर पर क्या कहा जाता है?
इसे आत्मनिष्ठ संभाव्यता, व्यक्तिगत संभाव्यताओं को जो है आपकी जो होती हैं उनको पर्सनल प्रोबेबिलिटीज को क्या कहते हैं, आत्मनिष्ठ संभाव्यता, सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटीज कहलाती हैं। आत्मनिष्ठ संभाव्यता किसी व्यक्ति के व्यक्तिगत निर्णय या स्वयं के अनुभवों से प्राप्त संभाव्यता का एक प्रकार है कि क्या कोई विशिष्ट परिणाम होने की संभावना है। इसमें कोई औपचारिक गणना नहीं है और केवल डेटा या गणना के बजाय विषय की राय और पिछले अनुभव को दर्शाता है। आगे बढ़ते हैं, निर्णय लेने के संदर्भ में कौन सा या से कथन सही है। निर्णय लेने के संदर्भ में कौन सा या से कथन सही है, दो कथन दिए गए हैं यहाँ पर, दो कथन दिए गए हैं। पहला है मानवीय तार्किकता सीमित है, मानवीय तार्किकता सीमित सही कथन है। दूसरा, कोई भी व्यक्ति अभ्यास के माध्यम से अपने निर्णय लेने में सुधार कर सकता है। दो के दोनों कथन यहाँ पर आपके सही है, इसलिए सी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सृजनात्मक समस्या समाधान, सृजनात्मक समस्या समाधान संबंधित है किससे, तो ये अपसारी चिंतन से। सृजनात्मक अर्थात creative problem solving is associated with divergent thinking. अब डाइवर्जेंट थिंकिंग मतलब अपसारी चिंतन से। अपसारी चिंतन एक वैचारिक प्रक्रिया है जो कई संभावित, जो आपकी कई संभावित समाधानों से रचनात्मक विचार उत्पन्न करती है। यह आमतौर पर एक मुक्त प्रवाह वाले गैर रेखीय तरीके से होता है और अक्सर समस्या की स्थिति के लिए रचनात्मक समाधान की ओर जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब 2020 के प्रश्नों को देखते हैं। तो देखिए यहाँ प्रश्न है, संगठनात्मक संप्रेषण में संगठनात्मक और ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन में निम्नलिखित में से कौन सा अंतर्वैयक्तिक अवरोध नहीं है। तो देखिए अर्थात्मकता, अनुग्रहण, छवि प्रबंधन, अनुग्रहण, इंटीग्रेशन, इनग्रेशन, इनग्रिएशन, छवि प्रबंधन, ये सभी जो है अंतर्वैयक्तिक अवरोध हैं, ठीक है। परंतु आपका प्रजाति केंद्रिता, इथनोसेंट्रिज्म जो है, ये आपका अंतर्वैयक्तिक अवरोध नहीं है। संगठनात्मक संप्रेषण में अर्थात्मकता, अर्थ, अर्थात्मकता, अनुग्रहण और छवि प्रबंधन अंतर्वैयक्तिक अवरोध उत्पन्न करता है, जबकि प्रजाति केंद्रिता अवरोध उत्पन्न नहीं करता है। आगे बढ़ते हैं, संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश पाया जाता है। संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश, highest degree of communication openness is found in, किसमें पाया जाता है? तो मेटा संप्रेषण में, मेटा कम्युनिकेशन, एक एक मेटा कम्युनिकेशन में, मेटा संप्रेषण में। संप्रेषण निष्कपटता, संप्रेषण निष्कपटता का उच्चतम अंश मेटा संप्रेषण में पाया जाता है। मेटा संप्रेषण एक द्वितीयक संप्रेषण है जो किसी जानकारी के अर्थ को बताता है। अलग अलग मेटा संचार के साथ एक ही संदेश का अर्थ पूरी तरह से अलग हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार सहकर्मियों के शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने में सर्वाधिक उपयुक्त है? निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार सहकर्मियों के शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने में सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सी पढ़िए, हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार, refuse to accept harmful language. जबकि रक्षात्मक हो जाना, वाद विवाद में पढ़ना, आक्रामक देह भाषा बनाना, ये सभी जो हैं उपयुक्त नहीं है। उपयुक्त क्या? हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार। आगे चलते हैं। देखिए, हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार करना सहकर्मियों के शाब्दिक अपशब्द को तितर बितर करने में सर्वाधिक उपयुक्त है। अगला है सामीप्य, प्रोक्सेमिक्स, जैसे इंग्लिश में कहते हैं प्रोक्सेमिक्स, संबंधित है किससे? सामीप्य जो है किससे संबंधित है? तो ये एक अशाब्दिक संप्रेषण से, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन से, किससे? नॉन वर्बल कम्युनिकेशन से संबंधित है। सामीप्य या प्रोक्सो, प्रोक्सेमिक्स अशाब्दिक संप्रेषण, अशाब्दिक संप्रेषण से संबंधित है। अशाब्दिक संप्रेषण से तात्पर्य सामान्यतः शब्द रहित संदेशों को भेजने एवं प्राप्त करने की प्रक्रिया से, अर्थात भाषा ही संप्रेषण का एकमात्र माध्यम नहीं है, कुछ अन्य माध्यम भी जो अशाब्दिक संचार से संबंधित है। अगला है प्रभावी अंतर्वैयक्तिक इफेक्टिव इंटरपर्सनल संप्रेषण कम्युनिकेशन का मुख्य तत्व क्या है? इसका मुख्य तत्व क्या है? सक्रिय श्रवण। प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का मुख्य तत्व है सक्रिय श्रवण, एक्टिव लिसनिंग, एक्टिव लिसनिंग। देखिए, प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण वह प्रक्रिया जिसमें व्यक्तियों तथा संगठनों के बीच सूचित करने, निवेदन करने, प्रेरित करने या प्रतिष्ठा में वृद्धि करने के लिए सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है और सक्रिय श्रवण प्रभावी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का मुख्य तत्व है। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सा संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है? ऑर्गेनाइजेशनल इकोलॉजी से संबंधित है। तो सी वाला पढ़िए, पार्श्विक संप्रेषण, लेटरल कम्युनिकेशन जो है ये संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है। देखिए, पार्श्विक संप्रेषण या लेटरल कम्युनिके-, लेटरल कम्युनिकेशन जो है ये संगठनात्मक पारिस्थितिकी से संबंधित है। पार्श्विक संप्रेषण से तात्पर्य किसी संगठन में समस्तरीय मतलब एक स्तर वाले कर्मचारियों के मध्य संप्रेषण से है। पार्श्विक संप्रेषण को क्षैतिज संप्रेषण के रूप में भी जाना जाता है, मतलब जब आप बराबर वालों से संप्रेषण करते हैं तो वो आपका पार्श्विक संप्रेषण या क्षैतिज संप्रेषण कहलाएगा। यह किसी संगठन में दो समान स्तर के कर्मचारियों के मध्य सूचनाओं के आदान प्रदान को आसान बनाता है। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में पराभाषीय संकेत है? निम्नलिखित में से कौन सा संप्रेषण में पराभाषीय संकेत है? तो देखिए, which one of the following is a para linguistic linguistic in communication. तो इसमें देखिए स्वर संबंधी क्षेपण, स्वर, स्वर संबंधी क्षेपण, टोनल पिच जो है ये आपका संप्रेषण में पराभाषीय संकेत है।
स्वर संबंधी क्षेपण संप्रेषण में पराभाषी संकेत का उदाहरण है। दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य सूचनाओं का आदान प्रदान किए जाने की प्रक्रिया संचार या संप्रेषण कहलाती है। यह एक गतिशील प्रक्रिया है। आगे बढ़ते हैं। किस प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में समूह के नेता के उद्भव की संभावना होती है? किस प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में समूह के नेता के उद्भव की संभावना होती है, लेकिन समूह के सदस्यों की तुष्टि तुष्टि निरंतर होती है। तो देखिए, in which type of communication network there is a likelihood of emergence of a group leader but lower satisfaction among the member of the group. मतलब जो तुष्टि होती है, सदस्यों की तुष्टि जो होती है, सेटिस्फेक्शन, वो निम्नतर होती है। तो देखिए, चक्र प्रकार में, व्हील टाइप में, चक्र प्रकार के संप्रेषण नेटवर्क में समूह के उद्भवन की संभावना, उद्भव की संभावना होती है, लेकिन इसमें समूह के सदस्यों की तुष्टि जो होती है, तो जो संतुष्टि है आपकी, वो निम्नतर होती है। समूह आकार वाले संचार तंत्र में सूचना का प्रवाह एक व्यक्ति द्वारा ही किया जाता है। चक्रीय में ये इसके माध्यम से ही चक्र की तरह घूमता है। तो सूचना के प्रवाह पर नियंत्रण के कारण एक व्यक्ति समूह का नेता बन जाता है। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में संगठनात्मक मौन का एक उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में संगठनात्मक मौन का एक उदाहरण है? Which of the following is an example of organisational silence in upward communication? तो कौन सा है? निष्पंदन, फिल्टरिंग जो है, फिल्टरिंग आपका अर्धमुखी सॉरी ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में संगठनात्मक मौन का एक उदाहरण है, जबकि विकृति, विलंब, अनुक्रिया का अभाव ये नहीं है। तो देखिए, निष्पंदन या फिल्टरिंग ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण में मौन का एक उदाहरण है। जब किसी संगठन में अधीनस्थों द्वारा उच्च उच्चाधिकारियों को सूचना या संदेश भेजा जाता है तो यह ऊर्ध्वगामी या ऊर्ध्वमुखी संप्रेषण, अपवर्ड कम्युनिकेशन कहा जाता है। इस प्रकार के संप्रेषण के अंतर्गत मौखिक प्रार्थना, अनुमति मांगना, प्रगति रिपोर्ट प्रस्तुत करने का प्रयोग होता है। आगे चलते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सकारात्मक श्रवण का पॉजिटिव लिसनिंग का एक रूप नहीं है? तो देखिए, इसमें नैदानिक श्रवण, डायग्नोस्टिक लिसनिंग, रिफ्लेक्टिव लिसनिंग या परावर्तित श्रवण, इम्फैथिक इम्पैथिक लिसनिंग या परानुभूतिक श्रवण, ये सभी जो है सकारात्मक श्रवण का रूप हैं। परंतु निर्णयात्मक श्रवण, जजमेंटल लिसनिंग जो होता है, वो आपका सकारात्मक श्रवण नहीं होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है? Which of the following is not a communication barrier related to noise? तो इसमें देखें आपका जो डायडिक आर्केटाइप्स है या द्विक आदि प्रारूप, द्विक आदि प्रारूप जो है ये शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा नहीं है, जबकि प्रत्यक्ष ज्ञानात्मक समस्याएँ, सूचना अधिभार, सांस्कृतिक भिन्नताएँ, ये सभी जो हैं शोर से संबंधित संप्रेषण में बाधा हैं। संचार में उत्पन्न वह बाधा जो प्राप्तकर्ता द्वारा संदेश प्राप्त करने में हस्तक्षेप करती है। संचार में उत्पन्न वह बाधा जो प्राप्तकर्ता द्वारा संदेश प्राप्त करने में हस्तक्षेप करती है, उसे क्या कहते हैं? शोर कहा जाता है। उसे ही शोर कहा जाता है, बैरियर, नॉइस कहा जाएगा। प्रत्यक्ष संज्ञानात्मक समस्याएँ, सूचना अधिभार व सांस्कृतिक भिन्नताएँ शोर से संबंधित संप्रेषण की बाधाएँ हैं। इसकी वजह से बाधाएँ कम्युनिकेशन में, यदि कल्चरल डिफरेंसेस होंगे तो क्या होगा, कम्युनिकेशन में डिफरेंसेस आएँगे, दिक्कत बैरियर आएँगे। जबकि द्विक आदि प्रारूप, द्विक आदि प्रारूप मानव व्यवहार के ऐतिहासिक मनोविज्ञान एवं साहित्यिक विश्लेषण संबंधित होता है। एक संचार प्रक्रिया में संदेश के तीव्र प्रवाह के लिए अनुचित माध्यमों का प्रयोग, दोषपूर्ण यांत्रिक साधन, संचार का दबाव, संचार प्राप्तकर्ता की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की भिन्नताएँ, सूचनाओं का अतिभार, शासकीय प्रकाशन संबंधी भाषा इत्यादि संचार के प्रभाव को कम कर देती है। आगे बढ़ते हैं। संप्रेषण प्रक्रिया में, संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की सफलता की जांच की जा सकती है किसके माध्यम से? प्रतिपुष्टि के द्वारा, फीडबैक के द्वारा। संप्रेषण प्रक्रिया में संदेश रूपांतरण की सफलता की जांच, in the communication process successful transfer of message can be checked through feedback. अगला है पार विभागीय क्रॉस डिपार्टमेंटल समितियां रूप हैं किसका? पार विभागीय समितियां रूप हैं किसका? तो ये पार्श्विक संप्रेषण का। जो क्रॉस डिपार्टमेंटल कम्युनिटीज हैं ये लेटरल कम्युनिकेशन का ही रूप हैं। देखिए, जब दो, दो समान स्तरीय व्यक्तियों या विभागों के मध्य विचार विमर्श अथवा सूचनाओं का आदान प्रदान होता है तो उसे क्या कहते हैं? पार्श्विक संप्रेषण, लेटरल कम्युनिकेशन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। दो सूचियां दी गई हैं, इन दो सूचियों को हमें क्या करना है? सुमेलित करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये दो सूचियाँ हैं, इनको आप यहाँ पे पहुँच करके देख सकते हैं। फिर सही क्या है इसको यहाँ पर हम लोग इसकी व्याख्या में देख लेते हैं। देखिए, सभी मनुष्य मरणशील हैं, तो ये क्या है? सर्वव्यापी सकारात्मक है। सभी मनुष्य मरणशील हैं, सर्वव्यापी सकारात्मक। कोई मनुष्य पूर्ण नहीं है, ये सर्वव्यापी निषेधात्मक है। कुछ विद्यार्थी बुद्धिमान है, ये अंशव्यापी, कुछ मतलब अंश की बात करें अंशव्यापी सकारात्मक है। और कुछ किसान धनी नहीं है, ये अंशव्यापी निषेधात्मक है, ठीक है। जैसे कोई मनुष्य पूर्ण नहीं तो निगेटिव चीज़ है ना, तो सर्वव्यापी निषेधात्मक है। कुछ विद्यार्थी बुद्धिमान है तो ये एक पॉजिटिव चीज़ है, अंशव्यापी सकारात्मक हो गया। और कुछ किसान धनी नहीं है तो अंशव्यापी निषेधात्मक हो गया। किसी समस्या की स्थिति में पूर्व में सामना की गई समस्या से समानता के आधार पर, किसी समस्या की स्थिति में पूर्व में समानता समान सामना की गई समस्या से समा, समा, सॉरी, समस्या से समानता के आधार पर निर्णय की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे प्रतिनिधिकता, प्रतिनिधिकता का स्वशोध कहते हैं।
ह्यूरिस्टिक्स ऑफ रिप्रेजेंटेटिवनेस या प्रतिनिधित्व का स्वशोध कहते हैं। देखिए, निर्णय लेने में निर्णायक कथनों को स्वतः शोध के रूप में जाना जाता है। प्रतिनिधित्व का स्वशोध उस निर्णय प्रक्रिया को कहा जाता है जिसमें किसी समस्या की स्थिति में पूर्व में घटित हुई समस्या से समानता के आधार पर निर्णय किया जाता है। स्वतः शोध के रूप में ज्ञात रणनीतियां निर्णय लेने की प्रक्रिया में त्रुटियां उत्पन्न कर सकती हैं। स्वतः शोध के तीन प्रकार हैं: उपलब्ध उपलब्धता स्वतः शोध, प्रतिनिधिक स्वतः शोध और समायोजन और आश्रय स्वतः शोध। निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में कभी-कभी बाधा उत्पन्न करता है? निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में कभी-कभी बाधा उत्पन्न करता है? तो मानसिक विन्यास, मेंटल सेट जो होता है आपका, वो समस्या समाधान में कभी-कभी बाधा उत्पन्न करता है। किसी मनुष्य का मानसिक विन्यास कभी-कभी किसी समस्या समाधान में बाधा उत्पन्न करता है। स्वशोध, सादृश्यता, एल्गोरिदम, कलन विधि, प्रयास एवं त्रुटि, त्रुटि प्रक्रिया, अंतर्दृष्टि इत्यादि समस्या समाधान युक्तियां हैं जिसमें एक विनिष्ट एक विशिष्ट नियम या प्रक्रिया का अनुसरण करके समस्या का समाधान प्राप्त किया जा सकता है। निम्नलिखित निर्णयन शैली में से किसमें लंबा समय लगता है? निम्नलिखित निर्णयन शैली में which of the following decision making style takes longer time? तो जो विश्लेषणात्मक शैली होगी, विश्लेषणात्मक एनालिटिकल स्टाइल, इसमें क्या होगा? अधिक समय लगेगा, क्योंकि इसमें निर्णायकता, निर्णायकता द्वारा संदिग्ध शब्दों या प्रकरणों को स्पष्ट करने के लिए अधिक से अधिक सूचनाओं तथा विकल्पों का सहारा लिया जाता है। अगला है एक वृत्त चित्र, एक वृत्त चित्र में विभिन्न वृत्तखंडों, यहाँ विभिन्न होगा, विभिन्न वृत्तखंडों का अनुपात समानुपाती होता है। एक वृत्त चित्र में विभिन्न वृत्तखंडों का अनुपात जो होता है वो समानुपाती होता है वृत्तखंडों के कोणों के, angle of sectors. The proportion of various sector in a pick pie chart is directly proportional to angle of sectors, वृत्तखंडों के कोणों के समानुपाती होता है। आगे चलते हैं। अगला है निर्णय लेने, निर्णय लेने के संदर्भ में फ्रेमिंग प्रभाव, फ्रेमिंग इफेक्ट निम्नलिखित में से किसका उल्लेख करता है? तो आप पहला पढ़िए, फ्रेमिंग इफेक्ट जो है यह विकल्पों की प्रस्तुति का ढंग विकल्प के चयन को प्रभावित करता है। विकल्पों की प्रस्तुति का ढंग विकल्प के चयन को प्रभावित करता है। तो निर्णय लेने के संदर्भ में फ्रेमिंग प्रभाव इसी का उल्लेख करता है। देखिए, निर्णय लेने के संदर्भ में फ्रेमिंग प्रभाव विकल्पों की प्रस्तुति के ढंग और विकल्पों के चयन को प्रभावित करता है। किसी भी व्यक्ति या प्रशासक के समक्ष समस्या के समाधान हेतु अनेक विकल्प हो सकते हैं और इन विकल्पों में से किसी एक का चुनाव और उसकी प्रस्तुति का ढंग और उस विकल्प का चयन निर्णयन कहलाता है। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि किसी उच्च सशक्त समूह के, किसी उच्च सशक्त समूह के सदस्यों के समालोचनात्मक मूल्यांकन परक निर्णय क्षमताओं के नष्ट हो जाने की प्रवृत्ति कहलाती है। क्या कहलाती है? समूह सोच, ग्रुप थिंक कहलाती है। किसी उच्च सशक्त समूह के सदस्यों, सदस्यों के समालोचनात्मक मूल्यांकन परक निर्णयन क्षमताओं के नष्ट हो जाने की प्रवृत्ति, ये समूह सोच ग्रुप थिंक कहलाती है। प्रशासन में एक व्यक्ति द्वारा लिया गया निर्णय एकाकी निर्णय, जबकि एक से अधिक व्यक्तियों या समूह द्वारा लिया गया निर्णय सामूहिक निर्णय कहलाता है। तो ध्यान रखिएगा, किसी उच्च सशक्त समूह के सदस्यों के समालोचनात्मक मूल्यांकन पर निर्णय क्षमताओं के नष्ट हो जाने की प्रवृत्ति समूह सोच कहलाती है। अगला है, निर्णयन की वह शैली जो सभी को प्रसन्न रखने से अत्यधिक संबंधित है, कही जाती है, क्या कही जाती है? व्यवहार परक शैली, बिहेवियरल स्टाइल कही जाती है। निर्णय की वह शैली जो सभी को प्रसन्न रखने से संबंधित है, व्यवहार परक शैली कहलाती है। इस शैली में निर्णायकता दूसरों के साथ कार्य करने में रुचि लेता है। निर्णायक कर्ता जो होता है वो दूसरों के साथ कार्य करने में रुचि लेता है। उच्चाधिकारियों तथा अधीनस्थ दोनों की उपलब्धियों तथा सुझावों सहित समूह चर्चा का पालन किया जाता है। इस प्रकार की शैली के निर्णायकता निर्णयकर्ता प्रायः संघर्ष को टालना चाहते हैं तथा सहमत को बढ़ावा देते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय के परिणामों की, निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय के परिणामों की संभाव्यता के अनुमान का नियम नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय के परिणामों की संभाव्यता के अनुमान का नियम नहीं है? तो उपयोगिता का आकलन। आप इसे इंग्लिश में देख लीजिए, which of the following is not a rule for estimating the likelihood of outcomes of any decision. तो उपयोगिता का आकलन जो है वो निर्णय के परिणामों की संभाव्यता के अनुमान का नियम नहीं है, जबकि प्रतिनिधिकता, उपलब्धता, समायोजन है। संभाव्यता का संबंध आगमन से है। संभाव्यता का संबंध आगमन से है। आगमन निरीक्षण और परीक्षण पर आधारित होता है। आगमन जो होता है वो निरीक्षण और परीक्षण पर आधारित होता है। अतः संभाव्यता को पूर्ण रूप से आत्म आत्मगत कहना उचित नहीं होगा, क्योंकि निरीक्षण और परीक्षण विषयगत होते हैं। आगे बात करते हैं वैध मानक आकार के, वैध मानक आकार के निरपेक्ष न्यायवाक्य में यदि मुख्य पद निष्कर्ष में व्याप्त है तो उसे, उसे व्याप्त होना होगा। वैध मानक आकार के निरपेक्ष न्याय वाक्य में यदि मुख्य पद निष्कर्ष में व्याप्त है तो उसे व्याप्त होना होगा किसमें? मुख्य आधार वाक्य में व्याप्त होना होगा। ठीक है, देखिए न्याय वाक्य एक विशेष प्रकार का तर्क करने का माध्यम है जिसमें दो अन्य कथनों के आधार पर तीसरा कथन भुगतान या निष्कर्ष निकाला जाता है। आगे बात करते हैं प्रसंभाव्यता। प्रोबेबिलिटी is a attribute, प्रसंभाव्यता गुण है। Probability is a is an attribute है किस चीज का? तो आगम, आगमनात्मक युक्ति का, एन इंडक्टिव आर्गुमेंट, आर्गुमेंट का जो है गुण, युक्ति का गुण है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा प्रसंभाव्यता आगमनात्मक युक्ति का गुण है। देखिए प्रसंभाव्यता का संबंध आगमन से है, किससे है? आगमन से है। आगमन निरीक्षण और परीक्षण पर आधारित होता है। आगमनात्मक तर्क के तर्क के निष्कर्ष संभाव्य होते हैं। इस प्रकार के कथनों में निश्चितता का अभाव होता है। अगला है, निम्नलिखित में से किन निर्णयकर्ताओं में समस्याओं के सृजनात्मक समस्या, सॉरी, सृजनात्मक समाधान खोजने की अच्छी प्रवृत्ति पाई जाती है? निम्नलिखित में से किन निर्णयकर्ताओं में समस्याओं की सृजनात्मक समाधान खोजने की अच्छी प्रवृत्ति पाई जाती है? किसमें पाई जाती है? तो जो संप्रत्यात्मक शैली के निर्णयकर्ता होते हैं, कॉन्सेप्चुअल स्टाइल डिसीजन मेकर्स जो होते हैं, उनमें समस्याओं के सृजनात्मक समाधान खोजने की अच्छी प्रवृत्ति होती है। देखिए, संप्रत्यय जो होता है, संप्रत्यय ये चिंतन का एक महत्वपूर्ण साधन है। ये एक सामान्य विचार जो उसी सामान्य वर्ग की सभी वस्तुएं क्रियाओं की सामान्य विशेषता है। आगे चलते हैं। किसके निराकरण, किसके निराकरण में परिभाषा की प्रमुख उपयोगिता है? किसके निराकरण में परिभाषा की प्रमुख उपयोगिता है? तो किसमें है? संदिग्धता, एम्बिग्यूटी में जो है परिभाषा की प्रमुख उपयोगिता होती है। जब कोई व्यक्ति किसी निर्णय के वांछित लक्ष्य के बारे में काफ़ी कम जानता हो और जब निर्णय के विकल्प अस्पष्ट हों तो ऐसी परिस्थिति संदिग्ध कहलाती है और ऐसी स्थिति में किसी निर्णय के निराकरण के समय परिभाषा की प्रमुख उपयोगिता होती है। अगला है किसी वैध मानक आकार, किसी वैध मानक आकार का निरपेक्ष न्याय वाक्य निष्कर्ष विशिष्ट हो एवं दोनों आधार वाक्य सर्वव्यापी है तो उसमें तर्क दोष निहित होगा। फिर से पढ़िए, किसी वैध मानक आकार का निरपेक्ष न्याय वाक्य निष्कर्ष विशिष्ट हो, निष्कर्ष विशिष्ट हो एवं दोनों आधार वाक्य सर्वव्यापी हैं तो उसमें तर्क दोष निहित होगा। कैसा? सत्तात्मक तर्क दोष, एग्जिस्टेंशनल पॉलिसी होगी। आप इसको इंग्लिश में पढ़ें, any valid standard form of categorical syllogism, syllogism with a particular conclusion and two universal premises will commit the fallacy of. तो ध्यान रखिएगा, सत्तात्मक तर्क दोष होगा इसमें। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर, कालिक संप्रेषण। कालिक संप्रेषण का अध्ययन जाना जाता है, the study of temporal, temporal communication is a known as chronemics के रूप में। किसके रूप में? क्रोनोमिक्स के रूप में जाना जाता है। जो कालिक संप्रेषण का अध्ययन होता है ये क्रोनिक, क्रोनोमिक्स के रूप में जाना जाता है। इसके अंतर्गत समय का प्रयोग एक महत्वपूर्ण तत्व होता है। संप्रेषण के अंतर्गत कालिक संप्रेषण, टेम्पोरल कम्युनिकेशन, कालिक संप्रेषण समय तथ्य को संदर्भित करता है। आगे बढ़ते हैं। गोल्डन रूल, गोल्डन रूल सर्वोत्तम नियम नीति शास्त्र की हर प्रणाली में निहित होता है और हर आदमी किसी न किसी रूप में इसे स्वीकारता है। अतः यह अकाट्य रूप से स्वस्थ नैतिक सिद्धांत है। इसमें निहित तर्क दोष है। इसमें निहित तर्क दोष लोकोत्तेजक आर्गुमेंटल एंड पॉपुलम है।
देखिए, नीति शास्त्र की हर प्रणाली में सर्वोत्तम नियम निहित होता है। वह प्रत्येक व्यक्ति अलग अलग रूपों में स्वीकारता है। अतः यह स्वस्थ नैतिक सिद्धांत है, परंतु तर्क दोष के रूप में लोकोत्तेजक इसमें शामिल है। वस्तुतः लोकोत्तेजक एक तार्किक गिरावट है, जो तब होती है जब किसी चीज़ को सही या अच्छा माना जाता है, क्योंकि यह चीज़ लोकप्रिय है। निसंदेह कोई लोकप्रिय धारणाएँ सच हैं, परंतु उनकी सच्चाई उनकी लोकप्रियता का अर्थ नहीं है। अगला है, कौन सा एक किसी निर्णय के निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी निर्णय के परिणाम परिणाम की व्यक्तिनिष्ठ संभाव्यता के अनुमान का नियम नहीं है? उपयोगिता का आकलन, एसेसिंग यूटिलिटी। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी निर्णय के परिणाम की व्यक्तिनिष्ठ व्यक्तिनिष्ठ सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटी, व्यक्तिनिष्ठ संभाव्यता या सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटी के अनुमान का नियम नहीं है तो उपयोगिता का आकलन। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, देखिए यहाँ थोड़ा पढ़ लेते हैं। आकलन जो है एक संक्षिप्त प्रक्रिया जिसका उद्देश्य अभिव्यक्ति क्षमता, अनुभूति आदि का मापन करना है। किसी निर्णय के परिणाम की व्यक्तिनिष्ठ संभाव्यता के अनुमान के नियम के अंतर्गत उपयोगिता का आकलन शामिल नहीं है, जबकि प्रतिनिधि प्रतिनिधित्वात्मकता, उपलब्धता व अभियोजन इसमें शामिल है। अगला है निम्नलिखित निर्णय निर्णयन शैली में से किसमें अस्पष्टता के लिए निम्नतर सहनशीलता पाई जाती है? निर्णय शैली में किसमें अस्पष्टता, एम्बिग्यूटी के लिए निम्नतर सहनशीलता पाई जाती है? लो टॉलरेंस। तो किसके लिए? निर्देशात्मक शैली में। निर्देशात्मक शैली में निम्नतर सहनशीलता पाई जाती है अस्पष्टता के लिए। अस्पष्टता के लिए निम्नतर सहनशीलता निर्देशात्मक शैली, डायरेक्टिव स्टाइल में पाई जाती है। नियम और कानून निर्देशात्मक नेतृत्व शैली के प्राथमिक तत्व हैं। कुछ नियमों का एक विशिष्ट प्रकार से पालन किया जाना चाहिए तथा निर्देशक इस तथ्य को प्रभावी ढंग से संवाद करने में सक्षम होना चाहिए। अतः स्पष्ट है कि निर्देशात्मक शैली के अंतर्गत अस्पष्टता प्राथमिक है। अगला है संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में, संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि कभी-कभी गैर इरा-, गैर इरादतन होती है, समटाइम्स अनइंटेंशनल होती है। संप्रेषण अंतःक्रिया अर्थात according to communication as interaction perspective feedback is, संप्रेषण अंतःक्रिया के रूप में परिप्रेक्ष्य के अनुसार प्रतिपुष्टि जो है, प्रतिपुष्टि अर्थात फीडबैक जो है कभी-कभी गैर इरादतन, समटाइम्स अनइंटेंशनल होती है। थोड़ा सा इसकी व्याख्या पढ़ते हैं। संप्रेषण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के मध्य लिखित, मौखिक, सांकेतिक या प्रतीकात्मक माध्यम से विचार एवं सूचनाओं के प्रेषण की प्रक्रिया है। इसमें मुख्य या आवश्यक तत्व संदेश है। इस प्रकार अंतःक्रिया के रूप में संदेश कभी-कभी बिना उद्देश्य अर्थात गैर इरादतन भी प्रेषित होता है। यह निश्चयात्मक भी नहीं होता है। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, जटिल समस्याओं की स्थिति में समूह निष्पादन, समूह निष्पादन जो है उच्चतर होता है। In case of complex problem group performance is higher in, विकेंद्रित नेटवर्क में, डिसेंट्रलाइज नेटवर्क में ये इसका निष्पादन जो होता है वो उच्चतर होता है। जटिल समस्याओं के संदर्भ में विकेंद्रित संचार में समूह निष्पादन उच्चतर होता है। विकेंद्रित नेटवर्क के अंतर्गत सहयोगी चुनौतीपूर्ण वातावरण में विचारों की खोज करने व उन्हें साझा करने में समूह कार्य को बहुत तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। वस्तुतः ये बुद्धिशीलता के नियम पर आधारित है, अर्थात जितने अधिक लोग उतने अधिक विचार। आगे बढ़ते हैं, प्रभावी संप्रेषण में अवरोधक क्या है? प्रभावी संप्रेषण में आपका क्या अवरोधक है? तो देखिए, नीति प्रवचन, निर्णय परक होना और सांत्वना प्रदायी टिप्पणियाँ, moralising moralising, being judgmental and comments of consolation, ये जो चीज़ें हैं ये प्रभावी संप्रेषण में अवरोधक होती हैं। देखिए यहाँ पे अवरोधक जो प्रभावी संप्रेषण के मुख्य रूप से निम्न अवरोधक शामिल होते हैं। कौन कौन से? भाषा संबंधी अवरोधक, संगठनात्मक अवरोधक, भावनात्मक अवरोधक, भौतिक, व्यक्तिगत और अन्य अवरोध होते हैं। आगे चलते हैं। एक ऐसा सामूहिक प्रयास जो वैकल्पिक विचार उत्पन्न कर एक प्रबंधक को समस्या का समाधान करने में सहायता करता है। एक ऐसा सामूहिक प्रयास जो वैकल्पिक विचार उत्पन्न कर एक प्रबंधक को समस्या का समाधान करने में सहायता करता है, क्या कहलाता है? तो यह बुद्धियो बुद्धियोत्तेजक कहलाता है। ब्रेन स्टो स्टोर्मिंग कहलाता है। क्या कहलाता है? ब्रेन स्टोर्मिंग कहलाता है। देखिए, बुद्धियोत्तेजक अथवा ब्रेन स्टोरिंग जो होता है अथवा बुद्धिशीलता का अर्थ है अवधारणाओं व विचारों को सोचने का तरीका तथा समस्या सुलझाने में समाधान रूप में प्रदर्शित होना। इसके अंतर्गत लोगों का एक समूह में होना आवश्यक है जो बिना किसी आलोचना अथवा निर्णय के मात्र विचारों को संदर्भित करें, जिससे एक प्रबंधन को समाधान तक पहुँचने में आसानी हो। आगे चलते हैं। जनप्रवाद, जिसे इंग्लिश में ग्रे पॉइंट कहते हैं, जनप्रवाद या ग्रे पॉइंट की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? तो इसमें देखिए आपकी, इसमें किसी भी दिशा में जाने की छूट होती है, सही है। यह समूह सदस्यों की सामाजिक आवश्यकताओं को संतुष्ट करने को उद्यत होता है, ये भी सही है। डी, यह इसमें शामिल लोगों के स्वतः हितों को पूरा करने के लिए व्यापक रूप से प्रयुक्त होता है, ये भी सही है, परंतु यह प्रबंधन द्वारा नियंत्रित नहीं होता है। जनप्रवाद ग्रे पॉइंट अनौपचारिक संचार का एक रूप है जो आंतरिक व बाहरी दोनों अनौपचारिक चैनलों को संचालित करता है, अतः ये सभी संगठनों में पाया जाता है। इस पद्धति से किसी भी सूचना को यथाशीघ्र ही फैलाया जा सकता है। इसकी सबसे प्रमुख विशेषता यह है कि यह किसी निश्चित पद्धति का पालन नहीं करता है, अर्थात यह किसी प्रबंधन द्वारा नियंत्रित नहीं होता है। यह राय, संदेह व अफवाहों को अफवाहों को पारित करता है जो आमतौर पर औपचारिक औपचारिक माध्यमों से संचारित नहीं होते हैं।
आमने सामने के संप्रेषण का संदर्भ होता है क्या? समकालिक, सिंक्रोनस होता है। आमने सामने the context of face to face communication is a समकालिक, सिंक्रोनस। वार्तालाप का अर्थ है लोगों के मध्य अनौपचारिक चर्चा। जब कोई व्यक्ति अन्य व्यक्ति से अपने विचारों व राय का दोनों की उपस्थिति में आदान प्रदान करता है तो, इस, तो इसे आमने सामने का संप्रेषण, फेस टू फेस कम्युनिकेशन कहा जाता है। आमने सामने संचार के कई लाभ हैं। यह संचार विशेष रूप से चर्चा के लिए उपयुक्त है क्योंकि यह श्रोता की तत्काल अर्थात समकालिक प्रतिक्रिया है। इसमें श्रोता वक्ता के मध्य बेहतर संयोजन स्थापित होता है जो जो कि केवल इसी संचार में संभव है। आगे बात करते हैं, किसी समूह या संगठन में संप्रेषण के प्रमुख प्रकार या प्रकार्यों के बारे में, प्रकार या प्रकार्यों मतलब फंक्शंस जो होते हैं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे चार कथन दिए गए हैं, चार। तो पहला, यह सदस्यों के व्यवहार को नियंत्रित करता है, सही है। यह अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, अभिप्रेरणा अर्थात फोस्टर मोटिवेशन, मोटिवेशन को क्या करता है, बढ़ावा देता है, सही है। तीसरा, यह भावनाओं को संवेगात्मक अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान करता है, यह भावनाओं को संवेगात्मक अभिव्यक्ति का अवसर प्रदान करता है, ये भी सही है। यह निर्णय लेने को सहज बनाता है, ये भी सही है। सबके सब यहाँ पर आपके सही हैं, डी ऑप्शन हो जाएगा। देखिए, समूह संचार व्यक्तियों के समूह के सदस्यों के मध्य बातचीत को संदर्भित करता है। समूह संप्रेषण में प्रतिपुष्टि कितनी अधिक होगी, यह समूह के प्रधान तथा उसके सदस्यों के परस्पर संबंधों पर निर्भर करता है। संगठन समूह से भिन्न 100 या 200 सदस्यों का हो सकता है। संगठन जो है वो समूह से भिन्न 100 या 200 सदस्यों का हो सकता है। इसके अंतर्गत एक इस प्रकार के संप्रेषण से सदस्यों का व्यवहार नियंत्रित होता था, उन्हें अपनी संवेगात्मक अभिव्यक्ति का अवसर प्राप्त होता है। इससे सदस्यों में अभिप्रेरणा की वृद्धि होती तथा वह निर्णय लेने में सहज महसूस करते हैं। अगला है, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक अन्य नाम क्या है? अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का एक अन्य नाम है द्विक संप्रेषण, डेडिक डायडिक कम्युनिकेशन, ठीक है, इसे द्विक संप्रेषण भी कहते हैं। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कहते हैं दो व्यक्तियों के मध्य संपर्क होना आवश्यक है, अर्थात दो व्यक्तियों के मध्य विचारों, भावनाओं व सूचनाओं का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष आदान प्रदान। अतः अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण दो तरफा प्रक्रिया होती है। इसी आधार पर इसे द्विक संप्रेषण भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत प्रतिपुष्टि का महत्वपूर्ण स्थान होता है। आगे चलते हैं। अगला है, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में स्रोत परामक के प्रकार निभाए जाते हैं। इसको इंग्लिश पढ़िए। इन इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण, the function of source receiver, source receiver स्रोत परामक, सोर्स और रिसीवर मतलब जो रिसीव करता है, परामक मतलब रिसीवर, आर परफॉर्म्ड बाय किसके द्वारा? प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा, ईच इंडिविजुअल। अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण में सोर्स रिसीवर के प्रकार जो फंक्शन होते हैं वो कौन निभाए, किसके द्वारा निभाए जाते हैं? प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा निभाए जाते हैं।
अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण से आशय दो व्यक्तियों के बीच विचारों, भावनाओं या सूचनाओं का के प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष आदान प्रदान से है। इसमें प्रतिपुष्टि एक महत्वपूर्ण तत्व है, क्योंकि इसी के आधार पर संप्रेषण की प्रक्रिया आगे बढ़ती है। अतः इसमें स्रोत स्रोत प्रावक अर्थात सोर्स रिसीवर के प्रकार प्रत्येक ये जो फ़ंक्शन होते हैं वो प्रत्येक व्यक्ति के द्वारा निभाए जाते हैं। रंगों से संप्रेषण के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? Which term is use for communication through colours तो इसे रंग विद्या क्रोमेटिक कहते हैं। रंग एक शक्तिशाली व महत्वपूर्ण संचार उपकरण है जो धार्मिक, राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक प्रभाव से बंधा है। ये हमारे मन को प्रभावित करते हैं, अतः हम स्वयं को उन रंगों में घेर लेते हैं जो हमारे मन पर सकारात्मक प्रभाव डालते हैं। रंगों से संप्रेषण के लिए रंग विद्या क्रोमेटिक शब्द का प्रयोग किया जाता है। दूसरों के साथ प्रभावी संप्रेषण करने की किसी व्यक्ति की क्षमता क्या कहलाती है? तो उसे अंतर्वैयक्तिक दक्षता कहते हैं, इंटरपर्सनल कंपिटेंस कहते हैं, ठीक है, इंटरपर्सनल कंपिटेंस कहते हैं, अंतर्वैयक्तिक दक्षता कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। अंतर्वैयक्तिक दक्षता के लिए क्या होना चाहिए? ज्ञान, कौशल और प्रेरणा होनी चाहिए। अगला है, जब आप अन्य अभिविन्यासित हो जाते हैं तो आप, इंग्लिश पढ़ें, when you become other oriented you, जब आप अन्य अभिविन्यासित अदर ओरिएंटेड हो जाते हैं तो आप क्या होते हैं? तो आप जो हैं अपनी सत्यनिष्ठा को बनाए रखते हुए अन्य लोगों की आवश्यकताओं, प्रेरणाओं, इच्छाओं के बारे में विचार करते हैं। जब आप अदर ओरिएंटेड हो जाते हैं तो क्या होते हैं? अपनी असत्यनिष्ठा को बनाए रखते हुए अन्य लोगों की आवश्यकताओं, प्रेरणाओं, इच्छाओं के बारे में विचार करते हैं। अन्य अभिविन्यासित अदर ओरिएंटेड पारस्परिक प्रभावशीलता का एक गुण है जिसमें आपके संदेशों को दूसरे व्यक्ति के अनुकूल करने की क्षमता शामिल है। इसके अंतर्गत दूसरे व्यक्ति में रुचि के प्रति सतर्कता का संचार होता है, अतः व्यक्ति अपनी सत्यनिष्ठा को बनाए रखते हुए अन्य लोगों की आवश्यकताओं, प्रेरणाओं, इच्छाओं के बारे में विचार करता है। अगला है, समस्त अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का अधिभावी विचारणी तत्व होता है। समस्त अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का अधिभावी विचारणी तत्व, एन ओवर रीडिंग एलिमेंट, अधिभावी विचारणी तत्व मतलब over reading element of consideration in all interpersonal communication is क्या होता है? तो वह है संदर्भ, कॉन्टेक्स्ट होता है। समस्त अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण का अधि अधिभावी विचारणी तत्व संदर्भ है, कंटेक्स्ट होता है। समस्त अंतर्वैयक्तिक संचार उस संदर्भ से प्रभावित होते हैं जिसमें यह होता है, जिसमें यह होता है। किसी कमरे, कार्यालय या अन्य स्थान के साथ साथ सामाजिक संदर्भ पर भी विचार किया जाता है। संप्रेषण के भावनात्मक मनोदशा व प्रतिभागियों की अपेक्षाएँ भी संचार को प्रभावित करती हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समूह सदस्यों द्वारा प्रभावी निर्णय निर्माण के संदर्भ में हानिकारक हो सकता है? निम्नलिखित में कौन सा समूह सदस्यों द्वारा प्रभावी निर्णय निर्माण के संदर्भ में हानिकारक हो सकता है? तो आपका चरम सशक्तिशीलता, एक्सट्रीम कोहरी कोहरीविनेस जो है, कोहिसिवनेस, आप इसका उच्चारण खुद कर सकते हैं, ठीक है।
देखिए, समूह संप्रेषण, ग्रुप कम्युनिकेशन में निष्क्रिय आक्रामक संचार एक हानिकारक तत्व है, जिसमें चरम सशक्तिशीलता, जिसे चरम सशक्तिशीलता कहा जाता है, इसका सीधा नकारात्मक प्रभाव होता है। अक्सर ये सूक्ष्म होते हैं, जिन्हें आक्रामकता या टकराव के रूप में नहीं देखा जा सकता, परंतु यदि बार बार इस प्रकार का अनुचित व्यवहार किया जाता है तो इसे आक्रामक अथवा चरम सशक्तिशीलता माना जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका, वह नया छात्र कहता है, एक सेकंड यहाँ थोड़ा देख लें। हम्म। वह नया छात्र कहता है कि मैं उसका प्रिय प्राध्यापक हूँ, टीचर हूँ, और उसकी बात अवश्य सत्य होगी, क्योंकि कोई भी विद्यार्थी अपने प्रिय प्राध्यापक से कभी झूठ नहीं बोलता। गद्यांश में निहित तर्क दोष को पहचानिए, क्या है? तो इसमें चक्रक है, ये आपका चक्रक दोष है इसमें, ठीक है। अगला है, संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन किन कारकों द्वारा प्रभावित होता है? संप्रेषण प्रतिभागियों, which factor influence the choices of communication partners, तो किसके द्वारा होता है? सानिध्य, उपयोगिता और अकेलापन, प्रॉक्सिमिटी, यूटिलिटी, लोनलीनेस। संप्रेषण प्रतिभागियों का चयन निम्न कारकों द्वारा प्रभावित होता है। इनमें इन्हें संदेश वितरण की प्रक्रिया में सहायता हेतु अनिवार्य माना जाता है। सानिध्य या निकटता, उपयोगिता और अकेलापन। आगे बात करते हैं निर्णय क्षमता का सार। The essence of decision making is विकल्पों के मध्य चयन करना। निर्णय क्षमता का सार क्या है? विकल्पों के मध्य चयन करना है। आगे बढ़ते हैं, निर्णय लेने का पहला चरण, the first step is decision making is to क्या है? विशिष्ट लक्ष्यों को स्थापित करना, प्राथमिकताओं को स्थापित करना नहीं, विशिष्ट लक्ष्यों को, स्टेबलाइज स्पेसिफिक गोल्स। निर्णय लेना एक संज्ञानात्मक प्रक्रिया के रूप में माना जाता है जिसके परिणाम स्वरूप विश्वास या अन्य व्यक्तिगत संभावनाओं के मध्य एक चुनाव होता है। तर्कसंगत निर्णय लेने में ठोस उद्देश्य शामिल होते हैं, अतः निर्णय में प्रथम चरण किसी के उद्देश्यों को जानना अथवा विशिष्ट लक्ष्यों को स्थापित करना होता है। इस प्रक्रिया में निम्न चरण होते हैं। क्या होते हैं? उद्देश्यों या लक्ष्यों को जानना, समस्या को पहचानना, समस्या का विश्लेषण, प्रासंगिक जानकारी एकत्र करना, सर्वश्रेष्ठ समाधान का चयन, कार्रवाई में निर्णय लेना, प्रतिक्रिया सुनिश्चित करना। निम्नलिखित में से किस निर्णय निर्माण निम्नलिखित में से किस निर्णय निर्माण तकनीक में विचारों का योगदान देने के लिए संरचित नियम समाहित होते हैं? स्ट्रक्चर्ड रूल, स्ट्रक्चर्ड रूल्स जो है तो समाहित होते हैं। तो नामिक समूह तकनीक में, नॉमिनल ग्रुप टेक्निक में जो होते हैं, देखिए तो आपके नामिक समूह तकनीक या नॉमिनल ग्रुप टेक्निक में निर्माण तकनीक, किस निर्णय निर्माण तकनीक में, तो इस निर्णय निर्माण तकनीक में विचारों का योगदान देने के लिए संरचित अर्थात स्ट्रक्चर्ड रूल्स समाहित होते हैं।
नॉमिनल ग्रुप टेक्निक के समूह, टेक्निक को समूह के मंथन के लिए संरचित पद्धति के रूप में परिभाषित किया गया है, जो सभी से निर्णय निर्माण में विचारों के योगदान हेतु प्रोत्साहित करता है। यह तकनीक मुद्दों, समस्याओं या समाधानों के सापेक्ष महत्व पर त्वरित समझौते की सुविधा देता है। नाभिक समूह तकनीक के तहत चर्चा का प्राथमिक उद्देश्य स्पष्टीकरण है। आगे बात करते हैं, वह कौन सा मानसिक प्रक्रिया प्रकार है जो समस्या समाधान में सहायक नहीं होता है? वह कौन सा मानसिक प्रकार मेंटल फंक्शन है जो समस्या समाधान में सहायक नहीं होता है? तो प्रक्रियात्मक स्थिरता, फंक्शनल फिक्स्डनेस जो है, ये आपके समस्या समाधान में सहायक नहीं होता, जबकि परिकल्पना, निरूपण, अंतर अंतर्दृष्टि, साधन साध्य विश्लेषण, ये सभी सहायक हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला है, अधोलिखित में से कौन सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है? तो ज़्यादा व्यक्तिक होना, बीइंग मोर पर्सनल, ये सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है। दोनों पक्षों को तत्काल पुनर्वेश, टनल दृष्टि, समाधान की शीघ्र प्राप्ति, ये सभी हैं, परंतु ज़्यादा व्यक्तिक होना ये सकारात्मक संप्रेषण माध्यम नहीं है। ज़्यादा व्यक्तिक होना सकारात्मक संप्रेषण का माध्यम नहीं है, जबकि दोनों पक्षों को तत्काल पुनर्निवेश, टनल दृष्टियों, समाधान की शीघ्र प्राप्ति सकारात्मक संप्रेषण के माध्यम है। संचार के निस्पंदन के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए किस उपाय का प्रयोग किया जाता है? तो लघु परिधिकरण का, शॉर्ट सर्किटिंग का। संचार में निस्पंदन के, इंग्लिश में पढ़ें, which remedy is use to overcome the adverse impact of the node in communication. संचार में निस्पंदन के बुरे प्रभाव को कम करने के लिए किस उपाय का उपयोग किया जाता है? तो शॉर्ट सर्किटिंग, लघु परिधिकरण का। आगे बढ़ते हैं, चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों की प्रक्रिया कहलाती है निर्णय लेना। चयनों को संकुचित करने में प्रयुक्त प्रविधियों को प्रविधियों की प्रक्रिया क्या कहलाती है? निर्णय लेना, डिसीजन मेकिंग कहलाती है। The process of using the techniques for narrowing choices is called decision making, निर्णय लेना। आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस संप्रेषण अंतःक्रिया में हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए? तो आपका नियामक नियम में, रेगुलेटिव रूल में, किस संप्रेषण अंतःक्रिया में हमें अवश्य ध्यान देना चाहिए कि हमें क्या करना चाहिए? तो नियामक नियम में, नियामक नियम में यह ध्यान देने की जरूरत होती है कि हमें आगे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तात्पर्य है कि किसी परिकल्पना के निर्माण में पूर्व नियोजित प्रक्रिया के माध्यम से संप्रेषण होना चाहिए। संचार प्रक्रिया में निम्नांकित में से कौन सा चरण पहले आता है? तो कूटलेखन, इनकोडिंग जो होता है सबसे पहले आता है। संचार प्रेषक द्वारा प्राप्तकर्ता को सूचना भेजने की प्रक्रिया है। इसमें सूचना प्राप्तकर्ता को कूटवाचक कहा जाता है। सूचना प्राप्तकर्ता को कूटवाचक कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन उस कौशल को स्पष्ट करता है जो अंतःक्रिया एवं संप्रेषण को सुगम बनाता है? कौन उस कौशल को स्पष्ट करता है जो अंतःक्रिया एवं इंटरेक्शन एंड कम्युनिकेशन को क्या करता है? सरल बनाता है।
तो सामाजिक कौशल, ठीक है, सामाजिक कौशल। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंधन व्यक्त करने में नहीं किया जाता है? Which one of the following is not use to denote interpersonal relation? तो संगठनात्मक कौशल, किसका प्रयोग अंतर्वैयक्तिक संबंधन व्यक्त करने में नहीं किया जाता है? तो संगठनात्मक कौशल का, लोक कौशल, मृदु कौशल, जीवन कौशल का होता है। आगे चलते हैं, औपचारिक दिशा निर्देश एवं प्राधिकार पदानुक्रम संचार के किस प्रकार के उदाहरण हैं? औपचारिक दिशा निर्देश एवं प्राधिकार पदानुक्रम संचार के किस प्रकार के उदाहरण हैं? तो इंग्लिश पढ़ लीजिए, formal guidelines, formal guidelines and authority hierarchies are example of which function of communication. तो ये कंट्रोल का है, नियंत्रण का। ध्यातव्य है कि संगठनों में पदानुक्रम एवं दिशा निर्देशात्मक संचार ऊपर से नीचे की ओर संचालित होता है। इसका उद्देश्य संगठन में नियंत्रण बनाए रखना है। संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द क्या है? एंड क्या है? तो देखिए इसमें तुम और हम हैं, यू एंड वी. संचार में सबसे महत्वपूर्ण शब्द यू एंड वी, तुम और हम हैं। देखिए जिसमें एक प्रेषक अर्थात हम, एक दूसरा प्राप्तकर्ता अर्थात तुम कहलाता है। अशाब्दिक संचार में निहित होता है, अशाब्दिक संचार में क्या निहित होता है? एक सेकंड, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में देह भाषा, मुखीय अभिव्यक्ति एवं लहजा, body language, facial expression and tone, ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में इंक्लूड होता है। अंतर्वैयक्तिक के संबंधों, अंतर्वैयक्तिक के संबंधों में किसमें अधिक समय लगता है? किसमें अधिक समय लगता है? तो देखिए विश्वास बनाने में, ट्रस्ट बिल्डिंग टेकिंग प्लेस जो है इसमें अधिक समय लगता है। अगला है साइमन द्वारा प्रस्तावित, साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की क्रियाओं में से निम्नलिखित में से विषम प्रक्रिया बताइए। साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय लेने की क्रियाओं में से निम्नलिखित में से कौन सा उसके बताई हुई प्रक्रियाओं में नहीं शामिल है? तो इसमें देखिए बुद्धिपूर्ण क्रिया, अभिकल्प क्रिया अर्थात डिजाइन एक्टिविटीज, चयन क्रिया, चॉइस एक्टिविटीज, ये सभी तो हैं, परंतु तदात्मीकरण क्रिया, आइडेंटिफिकेशन एक्टिविटीज इसके तहत शामिल नहीं है। देखिए साइमन द्वारा प्रस्तावित निर्णय के तीन चरण हैं, बुद्धिपूर्ण क्रिया, दूसरा है अभिकल्प क्रिया, तीसरा है चयन क्रिया। इसमें तदात्मीकरण की क्रिया बुद्धिपूर्ण क्रिया का ही एक भाग है, अतः इसे अलग से चरण नहीं माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, तथ्य सामग्री और निष्कर्ष के बीच, तथ्य सामग्री और निष्कर्ष के बीच मानसिक संयोजन क्या कहलाता है? अनुमान लगाना, इन्फरिंग कहलाता है। इन्फरिंग, तथ्य सामग्री और निष्कर्ष के बीच मानसिक संयोजन अनुमान लगाना कहलाता है। सहज ज्ञान निर्णय क्या है? सहज ज्ञान निर्णय ये क्या है? तो ये आपका सी वाला पढ़िए, अनुभव, भावनाओं और संचित फैसलों पर आधारित निर्णय। सहज ज्ञान निर्णय अनुभव, भावनाओं और संचित फैसलों पर आधारित निर्णय होता है। अधोलिखित में से कौन निर्णय प्रक्रिया का अंतिम चरण है? निर्णय प्रक्रिया का अंतिम चरण कौन सा है? तो देखिए, निर्णय की प्रभाव, प्रभावकारिता का मूल्यांकन करना, निर्णय की प्रभावकारिता का मूल्यांकन करना यह अंतिम प्रक्रिया होती है। निर्णय की प्रभावकारिता का मूल्यांकन इसका अंतिम चरण, जबकि समस्या को परिभाषित करना किसी न्याय तर्कसंगत निर्णय प्रक्रिया का प्रथम चरण होता है। समस्या को पहचान या समस्या को परिभाषित करना। आगे बढ़ते हैं। तर्कना के स्थापित नियमों के विपरीत निर्णय प्रक्रिया में निहित है। As against using established rules in reasoning, तर्कना reasoning the decision making process involves. तर्कना के स्थापित नियमों के विपरीत निर्णय प्रक्रिया में निहित है। क्या निहित है इसमें? इसमें अनिश्चितता, अनसर्टेनिटी निश्चित है। रीजनिंग में अनसर्टेनिटी नहीं है, पर निर्णय प्रक्रिया में अनसर्टेनिटी होती है। आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी कौन क्रियाविधि सर्वाधिक उचित है? निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया, एक सेकंड यहाँ पे इस कथन पर विचार कीजिए। किस कथन पर? विभिन्न विभागों के महत्वपूर्ण विवादों को निपटाने में न्यायालयों को बहुत समय लगता है। निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाविधि सर्वाधिक उचित है? नीचे दिए गए कोड से उत्तर चुनिए। दो चीज़ें हैं। पहला, न्यायालयों को त्वरित निर्णय देने के लिए विशेष उपाय करने चाहिए, सही है। दूसरा, अपने विभागों के विवादों को निपटाने के लिए अधिकारियों को विशेष अधिकार देने चाहिए। दो के दोनों चीज़ें यहाँ पर सही हैं, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं। समस्या समाधान के ती त्रिप्रक्रम, three process view, three three प्रक्रम आगम के या थ्री प्रोसेस व्यू के अनुसार निम्न में से कौन अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं है? समस्या समाधान के त्रिप्रक्रम आगम के अनुसार निम्न में से कौन अंतर्दृष्टि का एक प्रकार नहीं है? तो इसमें चयनात्मक भंडारण, सेलेक्टिव स्टोरेज इसका एक प्रकार नहीं है। इसमें आपका चयनात्मक कूट संकेतन, सेलेक्टिव इन इनकोडिंग, चयनात्मक भंडारण मतलब चयनात्मक तुलना, सेलेक्टिव कंपेरिजन और चयनात्मक संयुक्ति, सेलेक्टिव कॉम्बिनेशन ये हैं, परंतु इसमें चयनात्मक भंडारण शामिल नहीं है। एक सुपरिभाषित समस्या में अधोलिखित विशेषताएं होती हैं। कौन सी विशेषताएं होती हैं इसमें? तो देखिए, इसमें प्रारंभिक अवस्था, लक्ष्य अवस्था, संकारक एवं नियंत्रक, संकारक एवं नियंत्रक, तो इंग्लिश में कहें initial state, goal state, operations and controls, ये सभी शामिल होती हैं। निम्नलिखित में से कौन द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया है? Which one of the following is an unhealthy response to conflict resolution. निम्नलिखित में कौन द्वंद्व समाधान की अस्वस्थ अनुक्रिया है? तो देखिए, इसमें समझौता पाने की अक्षमता, समझौता पाने की अक्षमता जो है ये अस्वस्थ अनुक्रिया, जबकि महत्वपूर्ण मामलों को पहचानना और अनुक्रिया करना, भूलने या विस्मृत करने और क्षमा क्षमा करने की तत्परता या विश्वास या विश्वास के दोनों पक्षों के हितों की रक्षा की जा सकती है, ये स्वस्थ अनुक्रिया है, अस्वस्थ नहीं। आगे बात करते हैं तार्किक एवं विश्लेषणात्मक क्षमता के बारे में से संबंधित प्रश्नों को। पहला इसमें है, अभी तक सभी मनुष्य जो मेरे संपर्क में आए हैं स्वार्थी हैं, अतः मैं यह अनुमान क्यों ना लगा लूँ कि मनुष्य स्वार्थी है। इसमें निहित तर्क दोष क्या है? इसमें निहित तर्क दोष यदि आप देखेंगे तो वो तर्क दोष आपका क्या है? अवैध सामान्यीकरण, इलिक्ट जनरलाइजेशन, मतलब जिनको हम जान रहे हैं वो खराब है तो सभी खराब है, तो अवैध सामान्यीकरण। अगला है, बहुत से लोग बिस्तर पर मर जाते हैं, अतएव बिस्तर पर नहीं लेटना चाहिए। इसमें निहित तर्क दोष क्या है? अनिरीक्षण तथा अवैध सामान्यीकरण। बहुत से लोग बिस्तर पर मर जाते हैं, अतएव बिस्तर पर नहीं लेटना चाहिए। इसमें अनिरीक्षण तथा अवैध सामान्यीकरण तर्क दोष निहित है। वह अवश्य अत्यंत अच्छा आदमी है क्योंकि उसके बोलने के ढंग से मैं अत्यंत प्रभावित हूँ। इसमें तर्क दोष क्या है? तो इसमें अर्थांतर दोष है, इग्नोरेशियो इलेंची है। वह अवश्य अत्यंत अच्छा आदमी है क्योंकि उसके बोलने के ढंग से मैं अत्यंत प्रभावित हूँ। इसमें अर्थांतर तर्क दोष निहित है। शराब स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं हो सकती क्योंकि यदि ऐसा होता तो डॉक्टर उसे संस्तुत ना करते। इसमें निहित तर्क दोष क्या है? अवैध सामान्यीकरण का, अवैध सामान्यीकरण का दोष है। विश्वविद्यालय सीखने का मंदिर है, अतएव इसमें राजनीति के लिए स्थान नहीं है। इसमें निहित तर्क दोष कौन सा है? इसमें आपका अर्थांतर है। विश्वविद्यालय सीखने का मंदिर है, अतएव इसमें राजनीति के लिए स्थान नहीं है। इसमें निहित अर्थ दोष जो है अर्थांतर है। अगला है, तेरह एक संख्या है, छः और सात तेरह होते हैं, अतएव छः तथा सात एक संख्या है। इसमें निहित तर्क दोष क्या है? इसमें फोर टर्म चतुष्पदी है, छः और सात तेरह होते हैं, अतएव छः तथा सात एक संख्या है। इसमें चतुष्पदी तर्क दोष निहित है। दिए गए कथन से निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष वैध रूप से निकलता है? कथन क्या है? प्रत्येक पुस्तकालय में पुस्तकें होती हैं। निष्कर्ष क्या है? कि कोई पुस्तकालय बिना पुस्तकों के नहीं होता है। अगला है आपका, शेक्सपियर के सभी ग्रंथ एक दिन में नहीं पढ़े जा सकते हैं। हैमलेट शेक्सपियर का एक ग्रंथ है, अतएव हैमलेट एक दिन में नहीं पढ़ा जा सकता। इसमें निहित तर्क दोष क्या है? विग्रह, डिवीजन, ठीक है। वहां पे चूंकि सभी ग्रंथों की बात कर रहे हैं, अब एक ग्रंथ को पढ़ा जा सकता है, तो यहाँ पे विग्रह है। अगला है, युद्ध का लक्ष्य स्थायी शांति है, अतएव सैनिक सर्वोत्तम शांति बनाने वाले होते हैं। इसमें निहित तर्क दोष क्या है? इसमें चतुष्पदी फोर टर्म्स तर्क दोष है। अगला है, एसर्शन और रीजन का प्रश्न है। कथन है, तार बनाने के लिए चांदी का प्रयोग नहीं किया जाता है, कारण चांदी कुचालक होती है। तो इसमें क्या है? इसमें गलत है ना।
ये कथन कारण जो है, कथन तो सही है, तार बनाने की चांदी का प्रयोग नहीं, इसमें चांदी कुचालक है, ये आपका गलत है। तार बनाने की चांदी का प्रयोग नहीं किया जाता, ये सही है, परंतु चांदी कुचालक है, ये गलत है। तो कथन आपका सही है, कारण गलत है। आगे चलते हैं, 2016 के प्रश्नों को देखते हैं यहाँ पर। अगला प्रश्न है, कोई अधिकारी मीटिंग के दौरान अपनी लेखनी मेज पर पटक कर प्रकट करता है उसके या उसकी क्रोध को। आगे बढ़ते हैं, अधोलिखित में से किस प्रकार के संप्रेषण में नेतृत्व भूमिकाओं की उत्पत्ति सर्वप्रथम होती है? तो लघु समूह संप्रेषण में जो होता है, किस प्रकार के संप्रेषण में नेतृत्व भूमिकाओं की उत्पत्ति सर्वप्रथम होती है? तो लघु समूह संप्रेषण में। किसी व्यक्ति में दूसरों के साथ काम करने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंतर्वैयक्तिक कौशल है योग्यता। किसी व्यक्ति में दूसरों के साथ काम करने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण अंतर्वैयक्तिक कौशल क्या है? उसकी योग्यता। अपने सहकर्मियों के साथ वार्तालाप के दौरान साधारणतः आप क्या होते हैं? आप सही समय पर मुस्कुराते हैं। आगे बढ़ते हैं, संचार का वह साधन जो बहुत सारे आदाताओं को एक स्रोत के, एक स्रोत से एक साथ सूचना प्रसारित करता है, क्या कहलाता है? ये आपका जन संप्रेषण, मास कम्युनिकेशन कहलाता है। कक्ष में संप्रेषण को सामान्यतः समझा जाता है संज्ञानात्मक, संज्ञानात्मक कॉग्निटिव कह, समझा जाता है। ज्ञानार्जन से संबंधित प्रक्रिया संज्ञान कहलाती है। एक वर्तुल, एक वर्तुल संप्रेषण सर्कुलर कम्युनिकेशन में संकूटक कूटभंजक हो जाता है। The encoder becomes a decoder. संकूटक अर्थात encoder becomes a decoder when there is a, वहां पे क्या होता है, एक सेकेंड, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा व्याख्या पढ़ते हैं। एक वर्तुअल, एक वर्तुअल संप्रेषण या सर्कुलर कम्युनिकेशन में संकूटक कूटभंजक हो जाता है यदि वहां पर प्रतिपुष्टि या फीडबैक प्राप्त हो, क्योंकि प्रतिपुष्टि की उपस्थिति से लूप निर्मित होगा या वर्तुअल संप्रेषण संपन्न होगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न का उत्तर क्या माना है? डी माना है और बैरियर को माना है, तो हम भी डी ही मानेंगे, ये फिर से ये सवाल पूछेगा तो। आगे बात करते हैं टेलीफोन द्वारा संप्रेषण उदाहरण है किसका? तो ये यांत्रिक संप्रेषण का, का उदाहरण है। मौखिक संप्रेषण सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है क्या? इसमें आप इसे कैसे कहते हैं, ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। मौखिक संप्रेषण सबसे महत्वपूर्ण बाधा क्या होती है? इसमें खराब श्रवण, पुअर लिसनिंग। मौखिक संप्रेषण की प्रभावशीलता वक्ता की योग्यता पर निर्भर करती है, उसकी सरल भाषा प्रयोग की योग्यता पर। अपने सहयोगियों एवं अधीनस्थों के बीच संवाद स्थापित करने का सर्वोत्तम विकल्प है, क्या है सर्वोत्तम विकल्प? अनौपचारिक अंतःसंचार। अनौपचारिक, एक सेकंड, यहाँ अनौपचारिक अंतःसंचार।
इनफॉर्मल इंटर कम्युनिकेशन। अगला है, आपका एक वरिष्ठ अधिकारी आपको पसंद नहीं करता, इससे आपका कार्य प्रभावित होता है। आप इस स्थिति को किस प्रकार संभालेंगे? तो उसकी अनदेखी करके अपने कार्य पर ध्यान दे करके। आपका अधीनस्थ छुट्टी चाहता है, पर उसकी अनुपस्थिति में आपको कार्यालय का काम आपके कार्यालय का काम प्रभावित होगा, क्योंकि वह उस काम के लिए मुख्य व्यक्ति है। तो आपको चाहिए कि क्या आप उससे मिले, छुट्टी के कारण के बारे में चर्चा करें, उसकी उपस्थिति की आवश्यकता के लिए उसे मनाने का प्रयास करें। निर्णय के बारे में निम्नलिखित में से, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? तो देखिए, तीन कथन दिए गए। पहला, यह कार्रवाई को निर्धारित करने का काम करता है। निर्णय जो होता है सही है, डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग के लिए पहला, यह कार्रवाई को निर्धारित करने का काम करता है। दूसरा, इसका अर्थ है कि विभिन्न विकल्पों में से एक विकल्प को चुनना, ये भी सही है। यह नीति निर्माण का पर्यायवाची है। डिसीजन मेकिंग जो है वो नीति निर्माण का पर्यायवाची नहीं है। तो यहाँ पे पहला, दूसरा सही, तीसरा गलत है। आगे बढ़ते हैं। बस पर चढ़ते समय कोई व्यक्ति अचानक आप पर चिल्लाने लगता है तो आप क्या करेंगे? आप चिल्लाने का कारण जानकर उसे, उस जानकर मामले को शांत करेंगे। आप अपनी बीमार माताजी के लिए दवा लेने जा रहे हैं। कुछ दूर जाने के बाद किसी जा, तेज जाते वाहन से कुचल कर कुचले गए बच्चों को आप देखते हैं जिसका चालक भागने की कोशिश कर रहा है। आप क्या करेंगे? आप एक सेकेंड, आप क्या करेंगे? तत्काल घायल बच्चों को पास के अस्पताल में ले जाएंगे। अगला है, निर्णय से संबंधित समस्याएं क्या हैं? निर्णय से संबंधित समस्याएं भय एवं झूठी आशा है, फियर एंड फॉल्स होप्स होते हैं। अगला है, आप एक बड़े व्यवसाय वर्ग के निदेशक मंडल के सदस्य हैं। किसी विशेष मुद्दे पर आप मंडल के निर्णय से सहमत नहीं हैं। आप क्या करेंगे? आप मंडल के समक्ष अपना दृष्टिकोण उनके विचार हेतु रखेंगे। अगला है, अधोलिखित को सार्थक रूप में व्यवस्थित करना है। सार्थक रूप में व्यवस्थित करना है तो देखिए सबसे पहले क्या आएगा? सबसे पहले सोचना, पहले सोचना आएगा, फिर इसके बाद योजना बनाना। यो, योजना बनाने के बाद क्या करेंगे? लिखेंगे उसको, लिखने के बाद उसको दोहराएंगे और फिर प्रकाशित करेंगे। तो पहले सोचेंगे, सोचने के बाद योजना बनाएंगे, योजना के बाद लिखेंगे, लिखने के बाद दोहराएंगे, दोहराने के बाद प्रकाशित कर देंगे, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कथन कारण का। कथन है, कथन और असर्शन और रीजन का कथन है, बीजों को बोने के पहले फफूंदरोधी में भिगो देना चाहिए, ये आपका सही है। दूसरा कारण, बिना फफूंदरोधी में भिगोए बीजों में अंकुरण नहीं होता, ये कथन गलत है। ठीक है, तो कथन आपका सही, कारण गलत है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है स्टेट में कथन और निष्कर्ष का, विद्यार्थी अपने अध्यापकों से अधिक प्रभावित होता है। निष्कर्ष, विद्यार्थी बौद्धिकता से प्रभावित होते हैं, विद्यार्थी अध्यापकों को अपना आदर्श मानते हैं, विद्यार्थियों को अधिकांश समय स्कूल बीतता है। इन निष्कर्षों में से क्या सही है? इसमें से आपका जो पहला और दूसरा कथन है, क्या कि विद्यार्थी बौद्धिकता से प्रभावित होते हैं, दूसरा विद्यार्थी अध्यापकों को अपना आदर्श मानते हैं, इन इस वजह से। ठीक है, तो पहला दूसरा था बी ऑप्शन हो जाएगा।
संप्रेषण में किसका नियम किसका नियम प्रयुक्त होता है? Keep it short and simple. किस मतलब keep in short and simple, याद रखिएगा। किसी बात को जटिलता से रखने के बजाय संक्षिप्त एवं सरल तरीके से प्रस्तुत करना। निम्नलिखित में से कौन सा कारण त्योरी चढ़ाने के नकारात्मक संकेत के रूप में व्यक्त किया जाता है? तो चिढ़ चिढ़, चिढ़ना। निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्वैयक्तिक भूमिका नहीं है? तो देखिए मा, मालिक या बॉस जो है अंतर्वैयक्तिक भूमिका नहीं है, नाम मात्र का अध्यक्ष, नेता, संपर्क है, परंतु ये नहीं है। आगे बात करते हैं, निम्नलिखित कारणों में से कौन सा, कौन आगे झुकने के धनात्मक व्यक्तिक संकेत द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है? जब आप आगे झुकते हैं, एकाग्रता, कंसंट्रेशन। यह श्रोता द्वारा वक्ता की बात में रुचि एवं उसकी एकाग्रता को प्रदर्शित करता है। निम्नलिखित में से कौन संप्रेषण की बाधाओं में गृह्यता की कमजोरी है? Which one of the following is a receiver's weakness type of barrier to communication? गृहीता मतलब जो ग्रहण कर रहा है उसकी कमजोरी है, तो पूर्वाग्रह, प्रीजुडिस। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है, कथन है, उसके बाद उसका कारण है। अंतर्वैयक्तिक भूमिकाएं व्यक्ति के उन व्यवहारों से संबंधित होती हैं जो अंतर्वैयक्तिक संबंधों पर केंद्रित होती हैं। तो ये सही है कारण, क्योंकि ऐसी भूमिकाएं अधिकार और संस्थिति से प्रत्यक्षता जुड़ी होती हैं। Such roles are derived directly from the authority and status. तो कथन कारण सही हो, व्याख्या भी हो रही, ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है आपका निम्नलिखित में से कौन तदनु तदु सॉरी तदनुभूति परक श्रवण की विशेषता नहीं है। तो इसमें देखिए आप बी वाला मूल्यांकन परक होना जो है ये इसकी विशेषता नहीं है, जबकि वक्ता की स्थिति में स्वयं को रखना, देह भाषा का परीक्षण कर, प्रक्षेपण, प्रेक्षण करना, संप्रेषण की विषय वस्तु भावना दोनों पर ध्यान केंद्रित, ये विशेषता है, परंतु मूल्यांकन परक होना ये नहीं है। अगला है, दो सूचियां इन्हें हमें सुमेलित करना है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा जो व्याख्या वाला है यहाँ पे संप्रेषण की बाधाएं और बाधाओं के प्रकार देख लेते हैं। शब्द भंडार ये भाषा संबंधित है, दूरी सृजनात्मक है, जल्दबाजी पारिस्थितिकी है, कोलाहल पर्यावरणीय है। अगला है सूचना प्रदत्त सूचना प्रदत्त के प्रक्रमण हेतु व्यक्तिनिष्ठ अनुभव के उपयोग, आत्मविश्वास और आत्म अभिप्रेरणा आत्म अभिप्रेरणा पर आधारित निर्णय लेना संदर्भित करता है किसको? अंतर अंतर्दर्शी निर्णय निर्णय लेने को। किसको संदर्भित करता है? अंतर्दर्शी अंतर्दर्शी निर्णय लेने को। आगे बात करते हैं, जो अल्पकालिक समय समायोजनों एवं दीर्घकालिक संरचनात्मक परिवर्तनों में समान समता बनाए रखें रखें उसे क्या कहेंगे? उसे संसाधन आवंटन आवंटक कहेंगे, रिसोर्स एलोकेटर कहेंगे। जो अल्पकालिक समायोजनों एवं दीर्घकालिक संरचनात्मक परिवर्तनों में समता बनाए रखे उसे संसाधन आवंटक कहेंगे। आगे बात करते हैं, द्वंद्व समाधान की शैलियों में से कौन बचकर निकलने की शैली के रूप में जाना जाता है? द्वंद्व समाधान की शैलियों में से कौन बचकर निकलने की शैली के रूप में जाना जाता है? तो आप इसमें सी वाला पढ़ें, निर्णय टालने टालने द्वारा दोनों पक्षों की रुचियों की अपेक्षा उपेक्षा करना।
निर्णय टालने द्वारा दोनों पक्षों की रुचियों की उपेक्षा करना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन दूसरों के साथ संबद्ध होने की आवश्यकता दर्शाता है? तो कौन दर्शाता है? सम्मिलित होने की आवश्यकता। सम्मिलित होने की आवश्यकता, नीड फॉर इंक्लूजन। आगे बढ़ते हैं, अगला है, द्वंद्व समाधान में, द्वंद्व समाधान में निम्नलिखित में से कौन द्वंद्व संबंधी मुद्दों के बारे में सहमति के क्षेत्रों पर बल देने और असहमति के क्षेत्रों की उपेक्षा की व्याख्या करता है? तो शमन, स्मूदिंग। अगला है, कोई प्रबंधक किसी क्रेता को पहले खरीदी गई कोई वस्तु वापस करने में सहायता करता है तो वह सहारा ले रहा है किसका? योजनाबद्ध निर्णय का। आगे बात करते हैं, आप भारत सरकार के एक मंत्रालय में उप सचिव हैं और दो तकनीकी सहायकों की नियुक्ति पर निर्णय लेने जा रहे हैं। लिखित परीक्षा के आधार पर दो पदों के लिए दस उम्मीदवारों को साक्षात्कार हेतु रखा गया है। उनकी शैक्षिक योग्यता एवं पूर्व कार्यानुभव के आधार पर आपको वरीयता क्रम में संस्तुति करनी है। मंत्रालय के मंत्रालय के ही कोई वरिष्ठ अधिकारी जिनसे आप पूर्व परिचित हैं, आपसे पहले क्रम के दो उम्मीदवारों में से वाई के नाम की संस्तुति करने के लिए कहते हैं। आप क्या करेंगे? आप इसमें से चारों विकल्प पढ़िए और सी विकल्प को पढ़िए। आप सभी दस उम्मीदवारों के विवरण की जांच करेंगे और योग्यता के आधार पर निर्णय करने करेंगे, चाहे अंततः उम्मीदवार वाई का चयन ही हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, विषम पद ज्ञात करना है इन चारों में, विषादग्रस्त, सच्चा, धूर्त और सदाचारी में। तो इसमें देखिए विषादग्रस्त जो है, विषादग्रस्त, सच्चा, धूर्त तथा सदाचारी, विषादग्रस्त शेष तीनों से भिन्न है, क्योंकि शेष तीनों जो है सच्चा, धूर्त, सदाचारी किसी व्यक्ति के आचरण संबंधी विषादग्रस्त से भिन्न है। अगला है निम्नलिखित कथनों का विश्लेषण कीजिए और दिए हुए विकल्पों में से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। रूढ़िवादी लोग बिरले ही असहिष्णु होते हैं। रूढ़िवादी लोग बिरले ही असहिष्णु होते हैं। तो एक सेकेंड, यहाँ पे निम्नलिखित कथन का विश्लेषण कीजिए और दिए हुए विकल्पों से सही उत्तर। तो कथन क्या है? रूढ़िवादी लोग बिरले ही असहिष्णु होते हैं, तो इसमें सही क्या माना जाएगा? तो इसमें देखिए सी वाला, पर्याप्त रूढ़िवादी सहिष्णु है, पर्याप्त रूढ़िवादी सहिष्णु है। अगला है, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, छोड़ दीजिए इसको, रीजनिंग के प्रश्नों को यहाँ पे हम लोग को नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं, अंतर्वैयक्तिक एवं संचार कौशल संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। संबंधों की संरचना संबंधित है, संबंधों की संरचना संबंधित है किससे? तो ये आपका अभिप्रेरणा से संबंधित है। किससे है? अभिप्रेरणा, मोटिवेशन से।
निम्नलिखित कारणों में से कौन आगे झुकने के धनात्मक व्यक्तिक संकेत द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है? तो ये किससे? एकाग्रता एकाग्रता को। आगे बढ़ते हैं। नृत्य अत्यंत परिष्कृत और कलात्मक स्वरूप है किसका? अशाब्दिक संप्रेषण का। अशाब्दिक संप्रेषण का। निम्नलिखित में से कौन सा असत्य है? अंतर्वैयक्तिक कौशल विकसित होते हैं अनुकरण के द्वारा, तदात्मीकरण के द्वारा, आत्मसात करने के द्वारा, सविराम दंड द्वारा नहीं। आगे बढ़ते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन संप्रेषण में गृहता की कमजोर प्रकार की रुकावट है? तो पूर्वाग्रह पूर्वाग्रह जो है रुकावट है। निम्नलिखित कौन संकेत असौहार्दपूर्ण समझा जाता है? कौन सा समझा जाता है? तो घूरना। घूरना जो है असौहार्दपूर्ण समझा जाता है। निम्नलिखित में से कौन अंतर्वैयक्तिक संबंधों के निर्माण में समस्या उत्पन्न कर सकता है? तो शर्मीलापन। आगे चलते हैं। संप्रेषण के प्रक्रम में प्रथम चरण क्या होता है? कूट संकेतन, इनकोडिंग करना। देखिए चरण क्या है? कूट संकेत संकेत संकलन, इनकोडिंग, फिर संदेश होता है, फिर बी संकेतन, डिकोडिंग और फिर ग्रहण करना। कूट संकेतन, इनकोडिंग, फिर संदेश भेजेंगे, फिर वहाँ पे डिकोडिंग होगा, फिर उसे ग्रहण करेंगे। किसी संगठन में संप्रेषण जो प्रकार्यों मतलब फंक्शन एवं स्तरों से परे पाया जाता हुआ जाना जाता है किस रूप में? विकर्णी संप्रेषण के रूप में, डायगोनल कम्युनिकेशन के रूप में जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, अंतर्वैयक्तिक कौशल के लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है? व्यक्ति किसी भी भाषा में प्रभावशाली ढंग से संप्रेषण करे, कर सके। आगे बढ़ते हैं, अंतर्वैयक्तिक कौशल में निम्नलिखित में से कौन सुसंगत नहीं है? तो इसमें सकारात्मक अभिवृत्ति होना, सुनने की तत्परता, संवेगों के प्रबंधन की योग्यता, ये सुसंगत है, परंतु सहयोगियों के अभिप्राय पर संदेह, ये जो है सुसंगत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला है कथन कारण का प्रश्न है। देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है कि लोग और उनकी समस्याएं विलक्षण होती हैं। लोग और उनकी समस्याएं विलक्षण होती हैं, सही है। कारण सक्रिय श्रवण, सक्रिय श्रवण जो होता है आपका एक्टिव लिसनिंग, उस व्यक्ति को जिसे सुना जा रहा है कुछ संप्रेषित करता है। तो कथन कारण दोनों सही, व्याख्या यहाँ पर देखिए कथन कारण सही है परंतु व्याख्या नहीं हो रही है, ठीक है। लोग और उनकी समस्याएं विलक्षण होती हैं, सही है, परंतु सक्रिय श्रवण उस व्यक्ति को जिसे सुना जा रहा है कुछ संप्रेषित करता है, ये पहले का कारण नहीं है, तो इसलिए ए ऑप्शन यहाँ देखिए स्पष्टीकरण नहीं है। आगे बढ़ते हैं, क्या विलासितापूर्ण होटलों को भारत में प्रतिबंधित करना चाहिए? दो तर्क दिए गए। पहला, हाँ ये वह स्थान जहाँ से अंतर्राष्ट्रीय अपराधी कार्यरत होते हैं। दूसरा, नहीं, अमीर विदेशी पर्यटकों को ठहरने का कोई स्थान नहीं रह जाएगा। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो दूसरा वाला तर्क है कि अमीर विदेशी पर्यटकों को ठहरने कोई स्थान नहीं रह जाएगा, ये वाला आपका तर्क सही है, सी, पहला वाला सही नहीं है।
आगे बात करते हैं, ये दिए गए कथन एक तथा दो सत्य हैं तो निष्कर्ष पहला और दूसरे में से कौन निर्गत होगा? मतलब यहाँ पे कथन के जो दोनों कथन हैं, दो, दोनों बातें हैं, वो सही मानना है। कुछ मंत्री अध्यापक हैं और सभी अध्यापक विद्वान हैं। कुछ मंत्री जो हैं, इसको मनिस्टर मान लीजिए, कुछ मंत्री अध्यापक हैं, ये टीचर मान लीजिए, और सभी अध्यापक जो है, ये जो सभी टीचर है वो क्या है, विद्वान है। तो क्या हो जाएगा, सभी विद्वान अध्यापक हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं, सभी अध्यापक जो है विद्वान हैं, सभी अध्यापक विद्वान हैं, परंतु सभी विद्वान जो अध्यापक ये सही नहीं है। कुछ मंत्री विद्वान हैं, कुछ मंत्री जो है विद्वान हैं, तो पहला वाला आपका सही है, पहला आपका सही है, केवल निष्कर्ष पहला। आगे चलते हैं। यह द्वीप एक उपनिवेश है, किंतु यह है और अपने मूल देश से कोई आदेश नहीं प्राप्त करता है। निम्नलिखित में से लुप्त शब्द को प्राप्त कीजिए, क्या होगा? तो स्वायत्त, यह द्वीप एक उपनिवेश है किंतु यह स्वायत्त है और अपने मूल देश से कोई आदेश नहीं प्राप्त करता। आगे चलते हैं। अगला है इसमें, एक सेकेंड, दो मित्रों में से, दो मित्रों में से एक अध्ययनशील है और दूसरा मंचीय कलाकार भी है। दूसरे ही दिन उसकी परीक्षा है। इसी रात सुप्रसिद्ध नाटक हेलमेट का मंचन हो रहा है। दोनों क्या निर्णय करेंगे? दोनों क्या निर्णय करेंगे? देखिए डी ऑप्शन, दोनों नाटक से दूर रहेंगे और परीक्षा की तैयारी में लगेंगे। वह कौन सा कारक है जो प्रभावी समस्या समाधान में बाधक होता है? तो प्रक्रियात्मक बद्धता, फंक्शनल फिक्सनेस, ये जो होता है प्रभावी प्रभावी समस्या समाधान में बाधक होता है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन त्योरी चढ़ाने के नकारात्मक संकेत के उत्सर्जन का कारण है? तो ये झुंझलाहट को बताता है, झुंझलाहट को। तो इस प्रकार से हमने जो भी 2012 तक, 2021 से 2012 तक जो भी इस सेक्शन से प्रश्न पूछे गए थे उनको यहाँ पर हमने कवर किया। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।